हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Pareekshaarthee Class 12। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। तो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो class 12 के स्टूडेंट्स हैं और उन सभी के पास में भूगोल यानी geography का विषय है, वो अपने एग्जाम में 5 मार्क्स के या फिर वो 3 मार्क्स के उन सभी ऑल इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखना चाहते हैं जो इंडिया की बुक्स हैं। क्योंकि आपने बहुत बार देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं आप सभी के एग्जाम में जो पूछे जाते हैं और उनसे एमसीक्यू भी बन जाते हैं। तो एमसीक्यू के लिए भी, 5 मार्क्स के लिए भी और 3 मार्क्स के लिए भी, तीनों तरह के जो क्वेश्चंस हैं वो इंडिया की बुक से आप सभी के लिए हम लेकर आए हैं और जो आपके एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा। ये सेशन आपका एक डेढ़ घंटे का होगा, लेकिन ये वीडियो आप सभी को देखने के बाद में ऐसा लगेगा आपकी पूरी की पूरी बुक कवर हो गई है और आप लोगों को ऐसा कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपके एग्जाम में आ जाए और आप उस क्वेश्चन को कर ना पाओ। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं चंदन कुमार, मुझे 6 वर्ष से आप सभी को पढ़ाने का एक्सपीरियंस है और उस एक्सपीरियंस के साथ ही जोश और जुनून के साथ मैं आप सभी के लिए स्टार्ट करता हूँ आज का अपना ये सेशन। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब अब आप सभी का हिस्ट्री का और आप सभी का आगे पॉलिटी का और फिजिकल एजुकेशन का जैसे आपके और भी सब्जेक्ट्स के एग्जाम होंगे तो उसमें भी आप सभी को इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल सके। तो सबसे पहले आप सभी से क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि इंदिरा गांधी नहर कमान जो है ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या महत्व रखती है या फिर इसमें क्या विशेष बात है, इसकी क्या विशेषता है। तो आपसे इसकी विशेषताएं पेपर में पूछी जाती है या फिर ये हमारे लिए क्यों महत्व है। सबसे पहले इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र है, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो इंदिरा गांधी नहर जो है ये पहले किस नाम से जानी जाती थी, तो राजस्थान नहर के नाम से जानी जाती थी। किस नाम से जानी जाती थी? राजस्थान नहर के नाम से। अब ये नाम ही है इसका राजस्थान नहर, तो अगर आपसे कोई पूछ ले इंदिरा गांधी नहर कमान का जो कौन से राज्य से संबंधित है, तो वो राजस्थान से संबंधित है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज इसके लिए आप लोगों के एग्जाम में है कि भाई यह भारत की सबसे बड़े जो है नहर तंत्रों में से एक है। भारत में और भी नहर है, उसमें सबसे बड़े नहर तंत्र में से एक है ये। दूसरी बात, 1948 में कंवर सेन द्वारा संकलित किया गया, यानी इसका जो प्रस्ताव है इस टाइम संकलित किया गया और इस नहर की जो परियोजना है वो 31 मार्च 1958 में प्रारंभ हुई। यानी ये नहर जो बनना है, नहर का जो निर्माण है वो किस टाइम शुरू हुआ, हम कह सकते हैं नहर का जो निर्माण है वो किस समय शुरू हुआ, तो आप कहोगे नहर का निर्माण 31 मार्च 1958 में हुआ।
ये जो नहर है पंजाब में हरी के बाँध, हरी के नाम का स्थान है बाँध में, बाँध का, उस जगह से निकलती है और ये राजस्थान के उस थार मरुस्थल, आप सबको पता है भारत में जो मरुस्थल है वो कैसा मरुस्थल, थार का मरुस्थल है। जो भारत में थार का मरुस्थल है जहाँ पर जल की कम उपलब्धता है आपका, वहाँ पर ये क्या करता है, जल को प्रोवाइड कराने की कोशिश करता है। साथ ही साथ पाकिस्तान की सीमा के निकटवर्ती क्षेत्र जो है 40 किलोमीटर तक की दूरी पर ये बहती है। तो इस नहर की अगर आपसे पूछे कितने किलोमीटर तक कोई बहता है, इंदिरा गांधी नहर जो है वो 40 किलोमीटर तक की औसत दूरी तय करती है। इस नहर तंत्र की अगर कुल लंबाई की बात करें तो 9060 किलोमीटर की इसकी लंबाई है और ये उन्नीस पॉइंट तिरसठ लाख हेक्टेयर कृषि भूमि जो है उसको सिंचाई करने की सुविधा प्रदान करती है। इसके अलावा इस नहर का लगभग 70% जो है क्षेत्र प्रवाह नहर तंत्र और विशेष, देखो इस नहर में नहर जो बहती है उसके 100% भाग को अगर देखें तो 70% भाग तो ऐसा है जहाँ पर जल नॉर्मल प्रवाह होता है, लेकिन इसके अलावा 30% भाग इसका ऐसा है जहाँ पर क्या किया गया है, कुछ क्षेत्रों में लिफ्ट बनाए गए। लिफ्ट क्या करते हैं, लिफ्ट तंत्र के द्वारा नहरों को कब जो जल है उसको आगे या ऊंचाई जहाँ पर आ जाती है, नीचाई जो आ जाती है वहां पर बैलेंस किया जाता है। साथ ही साथ इस नहर का अगर निर्माण देखें तो दो चरण में हुआ है। पहला चरण जो है आप सभी का कौन कौन सा क्षेत्र आता है, गंगा नगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, ये जिला ऐसे हैं जहां पर सबसे पहले निर्माण हुआ। और दूसरा चरण इसका अगर हम बात करें तो इसका दूसरा जो चरण है वो कहाँ पर है आपका, जैसलमेर, जोधपुर, नागौर और बीकानेर के आगे इसको क्या किया, बढ़ाया गया। और लगभग लगभग ये वहां पर कितने 14.10 लाख हेक्टेयर कृषि भूमि पर फैला हुआ है। अगर हम बात करें तो ये जो नहर इतने बड़े क्षेत्र पर बहती है तो वो बहुत सारा इलाका ऐसा भी है जो ऊबड़ खाबड़ वाला है, मैदानी इलाका भी है, तो इस वजह से इसमें लिफ्ट वगैरह भी लगाई गई है। ये आप सभी को ध्यान रखना है। ये ऐसे क्षेत्र में जहाँ पर गर्मियों में तापमान 50 डिग्री या उससे भी ज़्यादा पहुंच जाता है, तो ऐसे क्षेत्रों में जो है जल को क्या करता है आपका उपलब्ध कराने का कार्य करता है। सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में ये आ सकता है कि पत्तनों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रवेश द्वार क्यों कहते हैं। सबसे पहली बात आप सभी को ध्यान रखना है, यहाँ पर पतन शब्द ना इस्तेमाल करके आपसे समुद्री पतन भी कहा जा सकता है कि समुद्री पत्तनों को या समुद्री पत्तन को जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रवेश द्वार क्यों कहते हैं। तो आपको याद रखना है समुद्री पत्तन को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रवेश द्वार इसलिए कहता है क्योंकि ये समुद्री पत्तन जो होते हैं वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, इसीलिए इसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रवेश द्वार कहा जाता है, पहली बात। दूसरी बात, राष्ट्रीय बाजार यानी देश के अंदर के बाजारों को अंतर्राष्ट्रीय बाजार से जोड़ने की सेवा जो है ये समुद्री पत्तन प्रदान करते हैं। यानी अगर हमारा हमारे देश का यहाँ पर बाजार है और हमारे देश में कोई चीज़ बाहर से आ रही है तो ये पत्तन के थ्रू ही ये सामान यहाँ पर हमारे पहुँचेगा और ये इसीलिए हमारे देश का प्रवेश द्वार है। दूसरी बात, पत्तन जो होता है यानी जो समुद्री पोर्ट होता है, यहाँ पर गोदी सामान उतारने, लादने और भंडारण की सुविधा प्रदान है। यानी यहाँ पर आप सभी के बड़े-बड़े गोदाम होते हैं जहाँ पर सामान उतारा रखा भी जाता है और कई बार हम ये भी कह सकते हैं कि ये हमारे देश से विदेश में भी सामान इससे लाया जाता है। इसके बाद में जल का सबसे सस्ता परिवहन का है साधन है। आप सभी को पता है जो समुद्री रूप से अगर हम जाते हैं हमें किसी को टैक्स नहीं देना पड़ता और समुद्र में हम सभी को कई बार बहाव के साथ साथ हम बहते हैं तो हमें फ्यूल भी हमारा खर्च नहीं होता, तो परिवहन में सबसे सस्ता साधन माना जाता है, इसीलिए व्यापार अधिकतर लोग इससे करना पसंद भी करते हैं। इसके साथ साथ पतन अपने पृष्ठ प्रदेशों में यानी आस पड़ोस की जो वस्तु है उसे इकट्ठा करके एक जगह जमा भी करता है। और जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया से कोई चीज़ बाहर एक्सपोर्ट की जाती है तो पतन में ही वो सुविधा होगी कि हर जगह से सामान आकर पतन पे इकट्ठा होगा और यहाँ से फिर ये दूसरे देश के लिए क्या होगा, रवाना होगा या अन्य स्थानों पर फिर इसको भेजा जाता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का जो प्रवेश द्वार है वो किसको, पत्तन को या फिर समुद्री पत्तनों को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है। इसमें आपसे पूछा गया है भारत की ग्रामीण बस्तियों को कितने प्रकार से रखा जा सकता है और इन सभी के नाम लिखने और इनमें से किसी तीन का आपको वर्णन करना है। ध्यान रखना है आप सभी को। तो आपके पेपर में अगर हम देखें तो वृहद तौर पर, वृहद का मतलब क्या होता है आपके मोटे तौर पर, मोटे तौर पर भारत, भारत जो है उसकी जो ग्रामीण बस्ती है उसको चार प्रकार से विभाजित किया जाता है। कितने प्रकार से? चार प्रकार से इसको विभाजित किया जाता है। सबसे पहली बात अगर हम देखें तो इसमें क्या आता है आपका गुच्छित बस्ती नंबर एक पे। दूसरे नंबर पे आप सभी का आ जाता है अर्धगुच्छित बस्ती, तीसरी आपकी आ जाती है पल्ली और चौथी आपकी एकाकी बस्ती। तो हम पल्ली तक बात करेंगे क्योंकि पेपर में किसी तीन के बारे में आपसे क्वेश्चन बनेगा, अगर बनेगा भी तो। तो इसमें प्रथम तीन का वर्णन नीचे दिया गया है। सबसे पहली बात तो गुच्छित बस्ती। गुच्छित बस्ती कौन सी बस्ती होती है? इसमें घर जो है वो बिल्कुल समीप समीप यानी पास पास होते हैं, घरों का जो समूह होता है वो एक दूसरे के बहुत पास होता है। दूसरी बात, इसमें गांव के आवास के स्थान व खेत और खलिहान के स्थान चरगाह के रूप में अलग अलग होते हैं। यानी आवास के लिए कौन कौन से स्थान है वो अलग होंगे, जैसे घर पास पास होते हैं तो आवास के स्थान अलग होते हैं और चरगाह जो हमारे होंगे वो अलग होंगे, खेत खलिहान जो होंगे वो अलग होंगे। ये आप सभी को याद रखना है। ये गुच्छित बस्ती की विशेषता है। इसके अलावा ये जो गुच्छित बस्ती है ये आपके आयताकार, आयताकार साइज का हो सकता है, आरेखीय हो सकता है, एक रेखा में हो सकता है। आप सभी को ध्यान रखना है। अधिकतर ऐसा होता है कि कहीं पर उपजाऊ मिट्टी पाई जाती है और वहाँ पर सुरक्षा के साधन भी अच्छे होते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उन जगहों पर अपना निवास स्थान बनाना पसंद करते हैं। इस प्रकार की जो बस्तियाँ हैं कहाँ पर, जैसे बुंदेलखंड है उत्तर प्रदेश और एमपी के बॉर्डर के पास में वहाँ पर, इसके साथ साथ नागालैंड आपको पता है एक अलग ही राज्य है, और साथ ही साथ में कई बार जल की कमी के कारण भी राजस्थान में ये बस्तियाँ मिलती है, क्योंकि कई इलाके ऐसे हैं जो शुष्क इलाके हैं राजस्थान में जहाँ पर जल अच्छे से उपलब्ध नहीं हो पाता, जिसकी वजह से जहाँ पर जल उपलब्ध होता है तो वहाँ पर घर जो है वो अधिकतर एक दूसरे के समीप या पास पास बनाए जाते हैं। तो पहला विशेषता आप सभी को क्लियर होना चाहिए। दूसरी विशेषता क्या है, अर्धगुच्छित। देखो यहाँ पर भी क्या है, गुच्छित ही है लेकिन अर्ध के साथ में जुड़ गया है। तो अर्धगुच्छित बस्ती किसे कहते हैं, ध्यान रखना है, किसी बड़े गांव में समाज का कोई वर्ग किसी कारण से मुख्य गांव से दूर होने लगता है। हो सकता है वो व्यापारी लोग हों और वो अपनी सुरक्षा की वजह से जो उनका मेन गांव था उस गांव को छोड़कर थोड़ी दूरी पर रहने लगते हैं। तो ध्यान रखना है इस तरीके की जो बस्ती होती है वो अर्धगुच्छित बस्ती कही जाती है, या फिर हम कह सकते हैं इस तरह की बस्ती जो अपने मूल स्थान से थोड़े से हटकर बस जाती है लेकिन वो उसी नाम से जानी जाती है, इस तरीके की बस्तियों को हम अर्धगुच्छित बस्तियां कहते हैं। इस तरह की जो बस्तियां हैं वो गुजरात में और राजस्थान के कुछ भागों में पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। इनका नाम सेम रहता है लेकिन क्या होता है कि कुछ कारणों की वजह से ये हो सकता है कि दूर आकर बसने बसकर रहने लगती है। अगला है तीसरा आपकी पल्ली बस्तियां। इस प्रकार की बस्ती अनेक भागों में विभाजित होती है, कई भागों में विभाजित होती है। जैसे एक बस्ती है वो कई ब्लॉक में डिवाइड हो गई और किंतु इन सभी का नाम एक ही होता है। और ये जो बस्तियां हैं वो स्थानीय स्तर पर, जैसे इसको क्या-क्या नाम से जाना जाता है, कई सारी बस्तियां ऐसी होती हैं जैसे अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम है, जैसे कहीं पर पन्ना है, कहीं पाड़ा है, कहीं पाली है, कहीं नगला है, कहीं ढाड़ी है, इन नामों से भी इनको जाना जाता है। और इस तरह की जो बस्तियां हैं वो गंगा के मैदानी इलाकों में, छत्तीसगढ़ और छत्तीसगढ़ के साथ साथ जो हिमालय पर्वत की घाटियां हैं वहां पर उन क्षेत्रों में भी ये बस्तियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, 1947 के विभाजन के बाद देश में बहुत ज़्यादा क्षति हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी हमारे देश में पत्तन जो है, पत्तन मतलब उसका निरंतर वृद्धि हो रही है, उसमें विकास हो रहा है। तो ऐसे कौन-कौन से, ऐसे कौन-कौन से कारण हैं, इनकी आपकी पुष्टि करनी है। तो सबसे पहली बात करें हम तो हम देखें 1947 में हमारा देश का बंटवारा हो गया और हमारा बहुत सारा जो कराची पतन है वो कहाँ पर चला गया, पाकिस्तान के पास चला गया, जो कि एक इंपॉर्टेंट पतन था। इसके बावजूद भी भारत में अनेक नए पतन विकसित हो रहे हैं और पश्चिम में कांडला पत्तन की बात करें तो ये विकसित हुआ है। पूर्व में बात करें तो कलकत्ता के पास में हुगली नदी के किनारे वहां पर आपका डायमंड हार्बर नाम का पतन भी, और जो आपका कांडला पत्तन है और जैसे तूतीकोरिन पत्तन है, और भी बहुत सारे पत्तन जो है हमारे देश में क्या हुए, विकसित हुए। तो अब ये मैप के लिए भी इंपॉर्टेंट है।
मैप के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो उसके बारे में हम डिस्कस भी करेंगे। आज भारत में वैसे मैप की वीडियो आप लोगों के लिए बना दी गई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। आज भारत में अगर हम बात करते हैं तो पतन जो है विशाल मात्रा में घरेलू साथ साथ विदेशी व्यापार को भी निपटा रहे हैं, यानी देश के साथ साथ विदेशों के व्यापार में भी इन पत्तनों की क्या है भूमिका बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं, जैसे यहाँ पर कोई व्यापारी है, यहाँ व्यापार करता है इस पतन से और उसको जाना यहाँ पर है, तो वो इस रास्ते से ना जाकर वो इस रास्ते से जाते हैं। इससे क्या होता है, इससे क्या होता है कि यहाँ पर कोई जैम नहीं मिलेगा। दूसरी बात, यहाँ पर उसको सस्ता साधन भी पड़ेगा। तो कई सारे व्यापार हमारे देश के भी हो रहे हैं हमारे यहाँ पर, और विदेश के भी व्यापार यानी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी हो रहा है। इसके साथ साथ अधिकतर पत्तनों को आधुनिक हमारी अवसंरचना से युक्त है। अवसंरचना का मतलब क्या होता है, हमारे देश में इनके लिए जो फैसिलिटीज़ है वहाँ पर आधुनिक फैसिलिटी की व्यवस्था पत्तनों के अंदर की गई है, ध्यान रखना है। लेकिन इसके बाद में भारतीय पत्तनों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पत्तनों को सक्षम बनाने के लिए निजी उद्योगों को भी आमंत्रित किया जा रहा है, यानी प्राइवेट फैसिलिटी जो है उसको भी बढ़ाया दिया जा रहा है, क्योंकि हर एक व्यवस्था सरकार करने में क्या है असमर्थ है, इसीलिए प्राइवेट कंपनीज को भी यहाँ पर हम ऑफर कर रहे हैं बहुत सारे कामों करने के लिए, तो ताकि भारतीय पत्तनों को भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जैसे बढ़िया वर्ल्ड क्लास पत्तन है वैसे भारत को भी बनाया जा सके। इसके बाद में आज भारत में अगर पत्तनों की बात करें तो नौगर निपटान की क्षमता जो यहाँ पर भार की क्षमता है वो 1951 में अगर देखें 20 मिलियन टन थी, केवल इतनी थी, लेकिन वर्तमान समय में 2016 का डाटा वैसे हमारे पास में तो 837 मिलियन टन तक हो गया है। तो आप देख सकते हो इसका और इसका कहीं पर हमारे सामने अगर कंपैरिजन अगर हम करना चाहें तो कंपैरिजन कितना ज़्यादा डिफरेंट हमको दिखाई देगा। तो कंपैरिजन हमारे सामने दिख रहा है कि डिफरेंट डिफरेंट दिख रहा है। इसके अलावा भारत में वर्तमान समय में 12 प्रमुख पतन है, यानी 12 कैसे पतन है, इंपॉर्टेंट पतन है, और 200 छोटे और मंझले पतन है, यानी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, छोटे हैं हमारे। ये 12 पतन वो है, छोटे छोटे पतन है, 12 वो है जहाँ पर से हम कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि भाई भारत में तीन फसल ऋतुएँ कौन कौन सी है, कि नहीं दो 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 विशेषताओं को उल्लेख करना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पेपर में पूछा गया है। तो भारत में अगर हम फसल की ऋतुओं की बात करते हैं, सीजन ऑफ क्रॉप्स की बात करते हैं, तो तीन ऋतु है। पहली ऋतु कौन सी है, खरीफ की, दूसरी कौन सी है, रबी की, और तीसरी कौन सी है, जायद की। तो भाई यह ऋतु अगर हम बात करें खरीफ ऋतु की, जब हम बात करते हैं तो जून माह के प्रारंभ में इसे बोया जाता है और सितंबर माह तक रहती है, यानी सितंबर माह के टाइम पे इसको क्या कर लिया जाता है, काट लिया जाता है। इसमें क्या-क्या उगाया जाता है तो ये ध्यान रखना है, इस समय देश में जो है वर्षा ऋतु का मौसम होता है और इसकी वजह से उन कृषि को की जाती है, जो ज़्यादा बोई जाती है या फिर जिन्हें हम कह सकते हैं अधिक पानी की आवश्यकता पड़ती है, जैसे चावल हो गया, कपास हो गया, जूट हो गया, ज्वार बाजरा हो गया, अरहर हो गया। ये इसमें कपास को हम कह सकते हैं ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती, बाकी इन सबको ज़्यादा जल की आवश्यकता पड़ती है और कृषि की जाती है। खरीफ फसल जो है दक्षिण भारत में मानसून से संबंध रखती है, यानी कह सकते हैं दक्षिण पश्चिम मानसून जो है जब ये जब तक आता नहीं देश के अंदर तो हमारी फसल ज़्यादा अच्छी भी नहीं होती। हमारे देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वर्षा पर यानी बरसात पर निर्भर होकर खेती करते हैं। तो ध्यान रखना है दक्षिण पश्चिम मानसून के साथ ही चावल की फसल जो होती है शुरू हो जाती है। जैसे ही दक्षिण पश्चिम मानसून आता है वैसे ही चावल यानी चावल का मतलब यहाँ पर किससे, धान से। तो आप समझ जाना कि धान की फसल बोना शुरू कर देते हैं। दूसरे नंबर पे आप सभी के लिए है रबी। दूसरे नंबर पे कौन सा है आपका, रबी। रबी फसल जो है वो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और साथ ही साथ में इस टाइम पे बोई जाएगी आपकी, और आपका जो है मार्च फरवरी मार्च में इसको क्या किया जाएगा, काट लिया जाएगा। इसमें क्या क्या, गेहूं, चना, तोरई, सरसों, जौ आदि की फसलें उगाई जाती हैं, ध्यान रखना आप सभी को। और तीसरे नंबर पे आपकी जायद की। अब ये क्या की जाएगी, अप्रैल मार्च में, अप्रैल मार्च में इसे क्या किया जाएगा, बोया जाएगा यानी लगाया जाएगा जो भी है। और इसके बाद में आपका मई जून या फिर आपका जुलाई भी कह सकते हो आप, इस टाइम पे इसको क्या किया जाएगा, जून जुलाई में इसको काट लिया जाता है। इसमें ज़्यादातर ग्रीष्मकाल की फसलें होती हैं, इसमें बेल वाली फसलें होती है आप कह सकते हो, और इसमें तरबूज, खीरा, सब्जी और चारे वाली फसलें भी इसके अंदर उगाई जाती है। तो इंपॉर्टेंट है क्रॉप्स के नाम तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्रॉप्स के नेम तो आपको, फसलों के नाम तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आपसे भरमौर क्षेत्र के विकास के लिए सरकार ने क्या-क्या कदम उठाए और इसके समाज पे क्या प्रभाव पड़े, भरमौर जनजाति के विकास के लिए कौन-कौन से कदम उठाए गए ये आपको बताना है। तो यह क्षेत्र विकास योजना के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। भरमौर क्षेत्र के जो निवासी हैं उनके जीवन स्तर को सुधारने के लिए, उनके जीवन स्तर को सुधारने के लिए हिमाचल और अन्य प्रदेश में जो पर्वतीय इलाके हैं, जो पर्वतीय इलाके हैं उनके विकास के उद्देश्य से यहाँ पर कई सारे कदम उठाए गए। सबसे पहली बात तो इनके यहाँ पर जो आधारभूत अवसंरचना है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनको क्रिएट करना है, जैसे इनके लिए स्कूल बनाने हैं, इनके लिए अस्पतालों का विकास करना है, सबसे पहली प्रायोरिटी इसको दिया गया। इसके बाद में स्वच्छ जल, सड़क, संचार तंत्र और बिजली की उपलब्धता पर ध्यान दिया गया, आपको याद रखना है। तीसरा, कृषि के नए और पर्यावरण के अनुकूल तरीकों को प्रोत्साहन दिया गया है कि बिना पर्यावरण को डैमेज पहुंचाए किस प्रकार से व्यापार और अपना कृषि कर सकते हैं। चौथी चीज़, क्योंकि पशुपालन इंपॉर्टेंट है इनके लिए, पशुपालन को भी प्रोत्साहन दिया गया है कि जब कृषि अच्छी तरीके से ना हो पाए तो उस जगह पर ये पशुपालन के जरिए भी अपनी जीविका को क्या कर सकें, चला सकें।
समाज पे इनका क्या प्रभाव पड़ा है? तो जनसंख्या में साक्षरता बढ़ी है। जब देखो जो हमने विद्यालय बनाए तो विद्यालय बनाने से क्या हुआ, इनकी साक्षरता दर जो है उसमें वृद्धि हुई है, बढ़ी है। इसके अलावा विशेष रूप से हम देखें तो महिलाएँ जो है उनकी साक्षरता दर जो है बढ़ी है। इसके अलावा दाल है ना और नकदी फ़सलें जो है उसका भी विकास हुआ है। यानी जो कृषि के नए तरीके सिखाए गए हैं, कृषि के जो नए तरीके हैं, उस कृषि के नए तरीके में यहाँ पर विद्यालय या फिर हम कहें ऊपर वाले पॉइंट में आपका साक्षरता दर जो है, साक्षरता दर में क्या हुई है, वृद्धि हुई है, लिटरेसी रेट इंक्रीज हुआ है यहाँ पर। और कृषि दर के जो आपके एग्रीकल्चर के जो नए तरीके हैं वो सिखाए गए, जिससे नकदी फ़सलें इंपॉर्टेंट है। नकदी फ़सलें किसको कहते हैं? ऐसी फ़सलें जो आप सभी का पैसे कमाने के उद्देश्य से, कमाने के उद्देश्य से या फिर जिनसे अधिक लाभ कमाया जा सकता है उद्देश्यों से की जाती है। इसके अलावा कुरीतियाँ जो वहाँ पर थी, जैसे बाल विवाह, समाज से मुक्ति मिली है, लिंग अनुपात में भी सुधार हुआ है और लोगों का जीवन स्तर जो है उसमें भी क्या हुआ है, लाइफस्टाइल भी सुधरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है। इसमें आपसे पूछा गया है भारत सरकार ने किन उद्देश्यों उद्देश्यों के साथ नमामि गंगे कार्यक्रम आरंभ किया। आपसे एमसीक्यू में पूछा जा सकता है नमामि गंगे जो है वो किससे संबंधित है, तो नमामि गंगे जो है ये गंगा नदी को, गंगा नदी को स्वच्छ बनाने के लिए चलाया गया अभियान है, भारत सरकार के द्वारा चलाया गया है। और इसका वर्णन करना है आप सभी को। तो सबसे पहली बात ध्यान रखना है कि शहरों में जो आपका सीवर और जो है ट्रीटमेंट की व्यवस्था, शहरों में सीवर की व्यवस्था की जाए ताकि जो सीवर वगैरह या जो नाले हैंगे उसको गंगा नदी से जोड़ा नहीं जाए, ये याद रखना है। औद्योगिक प्रवाह पर निगरानी रखी जाएगी। औद्योगिक प्रवाह उद्योगों से जो भी अपशिष्ट निकलता है वो गंगा नदी में प्रवाहित ना किया जाए, इस पर भी ध्यान दिया जाएगा। नदियों के विकास के लिए और उनकी स्वच्छता पर, स्वच्छता पर ध्यान दिया जाएगा। इसके बाद में नदियों के किनारे पर वनाकरण, वनों को लगाया जाएगा, जैसे जैव विविधता में वृद्धि हो। नदियों के किनारे वनों को, वनों को लगाया जाएगा। वन लगाने से क्या हो, होगा कि हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है उसमें भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा, वो भी आपकी इंक्रीज होगी। नदियों को साफ किया जाएगा। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, इसके साथ साथ बिहार, झारखंड, यहाँ पर ग्राम गंगा का विकास किया जाएगा, यानी गंगा नदी के आसपास के जो क्षेत्र है उसको विकसित किया जाएगा ताकि वहाँ पर टूरिज्म भी बढ़ सके। अगला है, नदी में किसी भी प्रकार के पदार्थ को डाल नहीं डाला जाएगा, चाहे वो अनुष्ठानों से संबंधित क्यों ना हो, क्योंकि उससे प्रदूषण को बढ़ावा मिलता है। इससे साथ ही साथ लोगों में जागरूकता भी पैदा की जाएगी। तो अब आपसे कोई पूछेगा नमामि गंगे कार्यक्रम जो था वो किससे संबंधित है, तो आप इसका उत्तर इजीली रख दो।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, यह सूखा संभावित क्षेत्र के विकास के लिए, एक तो भरमौर जनजाति का पेपर में भर भर के क्वेश्चन पूछा जाता है, या फिर आपसे सूखा संबंधित इलाके जो है उनके विकास के लिए सरकार द्वारा क्या कदम उठाए गए। तो आपको ध्यान रखना है इस वाले क्वेश्चन के अंदर कि इस कार्यक्रम की शुरुआत जो है वो चौथी पंचवर्षीय योजना में हुई थी। तो आपसे पूछा जा सकता है जो सूखे संभावित इलाके हैं उनके विकास के लिए, उनके विकास के लिए किस पंचवर्षीय योजना में जो है वो ध्यान दिया गया था। ये एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, आप सभी को ध्यान रखना है। चौथी पंचवर्षीय योजना में इनका जो मेन उद्देश्य था, इनका मेन उद्देश्य था जो सूखा संभावित इलाके हैं उन क्षेत्रों में लोगों को रोजगार उपलब्ध कराना, सबसे इंपॉर्टेंट बात। कि जो सूखा संभावित इलाके, क्योंकि कृषि तो हो नहीं पाती, तो इसीलिए उन क्षेत्रों पे जो है रोजगार उपलब्ध हो लोगों को, ताकि उन रोजगार उपलब्ध होने की वजह से वो क्षेत्रों को वो छोड़ के ना जाए। उसका प्रभाव कम करना, यानी सूखे का प्रभाव कम करना और उत्पादन के जो है क्षेत्रों में वृद्धि करना, ये याद रखना है। दूसरा, अधिक श्रम की आवश्यकता वाले जो है सिविल निर्माण पर बल दिया गया कि अधिक श्रम वाली आवश्यकता वाले सिविल निर्माण पर, कृषि ज़्यादा हो नहीं पाती तो उनको क्या है सिविल निर्माण सिखाया जाएगा, ताकि वहाँ पर लोग क्या कर सके, कृषि कार्य को छोड़कर जो लोग छोड़ना चाहते हैं वो दूसरे कार्य में लग सके, अधिक से अधिक लोगों को रोजगार भी वहाँ पर फिर प्रोवाइड किया जाने लगा। इसके अलावा सिंचाई के लिए कई परियोजना, परियोजनाओं का शुरुआत किया गया। किसके लिए? सिंचाई के लिए। सिंचाई परियोजना की शुरुआत की गई और सिंचाई परियोजना से क्या होगा, जिन इलाकों में भी सूखा पड़ता है, जहाँ पर बरसात हिसाब से नहीं होती, तो वहाँ पर भी जो है किसकी व्यवस्था करवाई जा सके, सिंचाई की व्यवस्था करवाई जा सके। वहाँ पर वनाकरण हो, यानी वनों को ज़्यादा लगाया जाए, चरगाह का विकास हो, ये भी याद रखना है। उनके गाँव में आधारभूत संरचना जो है डेवलप किया जाएगा, जैसे विद्युत हो गया, सड़क हो गई, बाजार हो गई, ऋण की व्यवस्था हो गई, स्कूल्स हो गए, ये सारी चीज़ें आपकी खोली जाएगी। इस क्षेत्र के विकास के लिए कई सारी रणनीति अपनाई गई, जैसे जल, मिट्टी, पौधे, मानव, पशुजन, इनकी संख्याओं के बीच में जो है आपका पारिस्थितिक संतुलन जो है, इकोसिस्टम जो है, इकोसिस्टम को क्या करना है आपको मेंटेन करना है या उसके बीच में संतुलन बनाए रखना है, बीच में संतुलन बनाए रखना है। तो ये भी याद रखना है आप सभी को। अगला क्वेश्चन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम से, भू निम्नीकरण को रोकने के लिए उसको कम करने के कौन-कौन से उपाय हो सकते हैं। तो भू निम्नीकरण का मतलब है जो जमीन की उर्वरा क्षमता है वो समाप्त होती जा रही है, इसका हम कैसे रोक लगा सकते हैं। सबसे पहला तरीका, किसान रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग जो है उचित मात्रा में करें। उचित मात्रा करने का मतलब है अत्यधिक सेवन ना करें, अत्यधिक, अत्यधिक ना करें, ये आपको याद रखना है। दूसरे नंबर पे आप सभी के लिए कि नगरीय जो उद्योगों के गंदे पानी है उसका पुनः उपयोग में लाया जाए। जैसे नगरों में औद्योगिक गंदे पानी को उपचारित करके पुनः उपयोग में लाया जाए। जैसे उद्योगों का डायरेक्ट पानी आप यूज मत करो, उसको पुनर्चक्रित करके या पुनः उपयोग में फिर आप ला सकते हो। इसके अलावा सड़े गले सब्जी या फल जो है, मलमूत्र है, उसे उचित प्रौद्योगिकी द्वारा बहुमूल्य खाद्य में परिवर्तित करके जैविक कृषि को बढ़ावा दिया जाए, या फिर आपका जैविक खाद है, जैविक खाद कह सकते हैं, खाद को प्रयोग में लाया जाए। जैविक खाद में क्या होता है, जो मनुष्य द्वारा भोजन सड़ा गला होता है या फिर आप सभी के मलमूत्र होते हैं, उसको उचित रूप से क्या किया जा सके जैविक प्रक्रिया द्वारा उसको खाद में परिवर्तित करके हम उसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। प्लास्टिक से बनी हुई वस्तुओं पर प्रतिबंध लगाकर, क्योंकि वो जमीन की उर्वरा क्षमता प्राप्त करती है। कूड़ा कचरा जो है उसके निश्चित जो है सीन पर ही डाला जाए, यानी ऐसे स्थानों पर ही डाला जाए ताकि ऐसे क्षेत्रों में फैलकर जमीन को उपजाऊ क्षमता उसको ना रोके। इसके बाद में वृक्षारोपण को बढ़ावा दिया जाए, अधिक से अधिक पेड़ लगाए जाए। जो है नियंत्रित आपका चरगाह यानी चरगाह के जो स्थान है वो नियंत्रित कर दिए जाए और साथ साथ लोगों को स्थानीय स्तर पर भी संसाधन संरक्षित कर दिए जाए, यानी लोगों के लिए स्थानीय स्तर पर भी संसाधनों के बारे में जानकारी भी प्रदान की जाए। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपसे, खंडीय नियोजन या फिर आपके प्रादेशिक नियोजन में अंतर पूछा जा सकता है, या फिर नियोजन क्या होता है इससे के बारे में पूछा जा सकता है। तो आप उत्तर बोलोगे खंडीय नियोजन में होता है कि अर्थव्यवस्था के अलग अलग सेक्टर होते हैं, जैसे कृषि एक सेक्टर हो गया, सिंचाई एक सेक्टर हो गया, विनिर्माण, ऊर्जा, परिवहन, संचार, सामाजिक अवसंरचना, अलग अलग टॉपिक होते हैं। उसमें हम क्या करते हैं, एक एक करके सबका विकास किया जाता है और उन्हें लागू किया जाता है। और प्रादेशिक में क्या होता है, एक प्रदेश में सभी क्षेत्रों पर एक साथ विकास का काम किया जाता है, चाहे वो कृषि भी हो जाएगी, चाहे वो सिंचाई सिंचाई हो जाएगी, चाहे वो परिवहन हो जाएगा, चाहे वो संचार हो जाएगा, चाहे वो आपके विनिर्माण हो जाएगा, उन सब पर एक साथ ही हम काम करते हैं, तो वो आपका प्रादेशिक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए प्रश्न नंबर 11 है, क्वेश्चन नंबर 11 है। इसमें आपसे पूछा गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों से लोग जनसंख्या का प्रवाह या फिर हम कहें प्रवास शहरों की तरफ हो रहा है, बढ़ रहा है, इसका क्या कारण है? तो कई सारे कारण है। इसमें प्रकाश के अपकर्ष कारण और प्रतिकर्ष कारण आपने पढ़े तो ये आप इजीली कर लोगे। इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो भारत का जो नगरीय क्षेत्र है उसमें मजदूरों की मांग बहुत ज़्यादा है, इसीलिए जो है वहाँ पर हम देखते हैं मजदूरों को नियमित रूप से और अच्छी मजदूरी मिल जाती है, जिसकी वजह से ये आस लेकर ग्रामीण से लोग जो है शहरों की तरफ पलायन करते हैं। देखो गाँव में कृषि करते हैं, मजदूरी अच्छी होती है गाँव में भी, ऐसा नहीं है, लेकिन वहाँ पर नियमित मजदूरी नहीं है। जब आपकी फसल अच्छी होगी तभी आपको उसकी अच्छी कीमत मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी। बाकी एक निश्चित रोजगार नहीं है आपका वहाँ पर, लेकिन शहरों में फैक्ट्री में या और जगहों पर एक निश्चित रोजगार होता है जिसके थ्रू इंसान क्या कर पाता है, अपने काम कर पाता है।
दूसरी बात, भारत में जो है ग्रामीण क्षेत्र की अपेक्षा शहरी क्षेत्रों में शिक्षा और रोजगार के अच्छे अवसर है। सबसे इंपॉर्टेंट है शिक्षा, स्वास्थ्य, इसके अच्छे अवसर है, लोग इसीलिए लोग उसकी तरफ आकर्षित होते हैं। तीसरी बात, गाँव में गरीबी, भूमिहीन लोग जो है उनके साथ बहुत ज़्यादा सामाजिक भेदभाव होता है, जनजातीय संघर्ष देखने को मिलता है। वहीं शहरों में भेदभाव कम देखने को मिलता है, इस वजह से लोग शहरों की तरफ अग्रसर होते हैं। इसके साथ साथ आप और भी रीजन लिख सकते हो, सुरक्षा के कारण से लोग अपने इलाज करवाने के लिए भी शहरों की तरफ आते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसमें आपसे पूछा गया है सांझी संपदा से आप क्या समझते हैं, इसका अर्थ बताना है और इसकी क्या मुख्य विशेषता है ये भी बताना है। तो सांझी संपदा का क्या अर्थ है, आप कहोगे सांझी संपदा उन सभी संसाधनों को कहते हैं जिस पर किसी एक का नहीं बल्कि पूरे समुदाय का अधिकार होता है। तो पहली बात तो हम सांझी संपदा को समझने के लिए हम समझेंगे भूमि का स्वामित्व। तो भूमि का स्वामित्व जो है अगर मुख्य तौर पर उसे हम दो भागों में बांटते हैं, एक आपका हो जाता है आपका प्राइवेट, निजी जिसे बोल देते हैं, और दूसरा आपका सांझी संपदा। सांझी संपदा मतलब जो पूरे जिसका स्वामित्व जो होता है वो पूरे समुदाय के पास में होता है, समुदाय के पास में होता है। निजी संपत्ति पे किसी एक व्यक्ति का या कुछ ही लोगों का स्वामित्व होता है, जबकि सांझी संपदा पूरे समुदाय के उपयोग के हेतु राज्य उसका स्वामित्व यानी राज्य के हाथ में भी हो सकता है या पूरे समुदाय के हाथ में हो सकता है। इसकी प्रमुख विशेषता यह है कि पशुओं के चर, जो चारा होता है या पशु जो चराते हैं वो सामुदायिक सामुदायिक या सांझी संपदा होती है। घरेलू उपयोग के लिए जो हम ईंधन की लकड़ी इकट्ठे करते हैं वो सामुदायिक संसाधन होते हैं हमारे। लकड़ी के साथ साथ वन्य उत्पादन जैसे फल, रेशे, गिरी, औषधियाँ, ये सब सांझी संपदा से ही प्राप्त होती है। आर्थिक रूप से जो कमजोर लोग होते हैं वो व्यक्ति अपने जीवन यापन करने के लिए सांझी संपदा उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो लोग भूमिहीन है पशुओं के जरिए अपनी आजीविका चलाते हैं और अपने पशुओं को कहाँ पर चलाते हैं, सांझी संपदा पर। सांझी संपदा पर इन क्षेत्रों पर अपने पशुओं को चराते हैं, पशुओं को चराते हैं, तो ये याद रखना है। महिलाएं भी इन क्षेत्र से विशेष संबंधित रखती है, क्योंकि ग्रामीण इलाकों में चारे और ईंधन की लकड़ी जो है वो जिम्मेदारी किन की होती है इकट्ठा करने की, वो महिलाओं की होती है। महिलाएं जाते हैं ईंधन जलाने के लिए जो भी लकड़ियां होती है, चारे पशुओं के चारे की व्यवस्था उन्हीं को करनी होती है। इसके अलावा सामुदायिक वन, चरगाह, ग्रामीण जलीय क्षेत्र, अन्य संवैधानिक जो अन्य सार्वजनिक स्थान होते हैं वो सांझी संपदा के उदाहरण है और उस पे जो गरीब लोग हैं कई बार उसका उपयोग करके अपने जीवन का भी विकास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ग्रामीण बस्तियों के विपरीत नगरीय बस्तियों में जो है विशाल आकार की क्यों होती है, ग्रामीण बस्ती छोटी क्यों होती है और जो नगरीय बस्ती होती है ये आपकी बड़ी क्यों होती है, आपको ये याद रखना है। तो ग्रामीण बस्तियां जो है नगरीय बस्तियों से विपरीत होती है। ग्रामीण बस्तियाँ छोटी होती है, नगरीय बस्ती बड़ी होती है आकार में। इसके क्या कारण, इसके कारण यहाँ पर बताए गए। सबसे पहला, नगरीय बस्तियों में अनेक प्रकार के जो है अकृषि, अकृषि मतलब कृषि को छोड़कर बहुत सारे अन्य क्रियाकलाप होते हैं, इसीलिए वहां पर गांव में अधिकतर लोग क्या करते हैं, कृषि क्रियाकलाप करते हैं। कृषि के लिए हमें ज्यादा भूमि की आवश्यकता पड़ती है और ज्यादा भूमि अगर हमारे पास होगी तभी हम ज्यादा कृषि कर पाएंगे और ज्यादा मुनाफा होगा। और वहीं शहरों में क्या है कि उद्योगों में काम करते हैं लोग, दुकानों में काम करते हैं लोग, और इसकी वजह से हमें अधिक मजदूरों की आवश्यकता पड़ती है, अधिक श्रमिकों की आवश्यकता पड़ती, पड़ती है और अधिक जनसंख्या वहां पर निवास करती है। नगर में अपने चारों ओर के क्षेत्रों में जो पर्याप्त रूप से जुड़ा होता है, यानी नगर में हर एक हर एक लोग जो है एक दूसरे से जुड़े होते हैं, इस वजह से वहां पर जनसंख्या ज़्यादा होती है। नगरों में हमारे पास रोजगार के साथ साथ विनिर्माण के कार्य भी अधिक होते हैं, वस्तु और सेवाओं का विनिमय भी ज़्यादा होता है। केवल उत्पादन की बात करें तो बाजारों में, बाजार भी अगर देखें, बाजारों भी जो है वो कहाँ पर, नगरों में ज़्यादा होते हैं। ग्रामीण इलाकों में लोग केवल कृषि का उत्पादन करते हैं और उन सभी को बेचने के लिए वो शहरों के अंदर आते हैं, इसीलिए नगर जो है उसके विशाल आकार होते हैं। तो भूनिम्नीकरण के क्वेश्चन एक हमने शुरू में भी कराया था और उसी तरीके का क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा जाता है कि भाई भूनिम्नीकरण जो है वो क्यों होता है, क्या कारण है भूनिम्नीकरण होने का, इसमें कारण पूछा गया है। तो बोला कि जब हम अति सिंचाई करते हैं, अति सिंचाई का मतलब है कि भाई इसके कारण जब ज़्यादा सिंचाई करते हैं तो ज़्यादा सिंचाई करने की वजह से पानी के साथ में लवण की मात्रा भी आती है और जिसकी वजह से ज़मीन जो है वो लवणीय भी ज़्यादा हो सकती है, कई बार क्षारीय हो जाती है, जिसकी वजह से वो ज़मीन जो है ज़्यादा बंजर भूमि की तरफ जो है वो आकर्षित होने लगती है। वो भूमि जो होती है धीरे धीरे उसकी उर्वरा क्षमता खत्म होने लग जाती है। तो अति सिंचाई जो है वो भी नहीं करना। इसके अलावा उद्योगों के जो अपशिष्ट हम यूज कर यूज़ करते हैं, जैसे हमारे खाद वगैरह हो गए, जो उद्योगों से केमिकल प्रोसेस द्वारा निकलता है और फिर उसे हम खेतों में उपयोग करते हैं, तो उससे कई कुछ किस्म के लिए हम देखते हैं हमारी उपजाऊ क्षमता तो बढ़ती है, लेकिन साथ साथ ज़मीन की जो फर्टिलिटी रेट है वो खराब हो जाती है पूरी तरीके से। इसके अलावा जो हमारी नगरीय अपशिष्ट है उसकी वजह से भी नगरों का जो कूड़ा करकट खेतों में डाल दिया जाता है, ज़मीनों पर डाल दिया जाता है, इससे भी क्या हो जाता है, जल जमाव कई बार हो जाता है। कई बार जलों के प्लास्टिक की वजह से जो नगरीय अपशिष्ट है प्लास्टिक वगैरह, उसकी वजह से भी हमारे उसमें काफ़ी ज़्यादा रासायनिक विषैले पदार्थ होते हैं, जिससे हमारी जो ज़मीन की उपजाऊ क्षमता होती है वो खराब हो जाती है। एक आएगा आपका अम्लीय वर्षा, वर्षा ऐसे लिखा जाएगा अम्लीय वर्षा। तो अम्लीय वर्षा की वजह से एसिड रेन, आप सभी को पता है उद्योगों की संख्या लगातार बढ़ रही है, या फिर हम कह सकते हैं उद्योगों के अलावा जो प्रदूषण है, प्रदूषण की संख्या ज़्यादा बढ़ रही है और इसकी बढ़ने की वजह से जो है वर्षा जब होती है तो उसमें अम्लीय वर्षा होती है और इस अम्लीय वर्षा की वजह से हमारे जो है ज़मीन है उसकी उपजाऊ क्षमता भी खराब हो रही है, ये भी आपको याद रखना है।
खनन विधियों के द्वारा भी जो है भूमि का जो उपजाऊ क्षमता है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, जो भारत में परिक्षिप्त बस्ती है उसकी विशेषता बतानी है। परिक्षिप्त बस्ती कौन सी होती है? तो परिक्षिप्त बस्ती जिसे हम आपकी एकाकी बस्ती भी कहते हैं, ध्यान रखना है परिक्षिप्त बस्ती कोई एकाकी बस्ती। हमने तीन बस्तियों के बारे में पहले बात कर ली थी, गुच्छित बस्ती, अर्धगुच्छित बस्ती और पल्ली बस्ती। और परिक्षिप्त बस्ती या एकाकी बस्ती है उसकी क्या क्या विशेषता है? तो ये बस्ती जो है सुदूर जंगलों में या छोटे पहाड़ों में होते हैं और साथ ही साथ में आप देखोगे कि ये थोड़ी थोड़ी दूरी दूरी में घर होते हैं। इसमें घर जो होते हैं थोड़ी दूरी दूरी में होते हैं, निकट निकट नहीं होते, क्योंकि ये पहाड़ों पर होता है, इस वजह से घर थोड़े दूर होते हैं। इनमें क्या होता है, इनमें मकान एक दूसरे से दूर बने होते हैं, लोग अलग अलग या एकाकी रूप में रहते हैं। ये बेसिकली आप सभी के मेघालय में, उत्तरांचल में, हिमाचल प्रदेश में अनेक भागों में पाए जाते हैं। और या हो सकता है कि ये अपने घर इस वजह से भी दूर बनाते हैं क्योंकि इनके पास रोजगार के ज़्यादा साधन नहीं होते, तो ये कृषि जो है अपने घरों के आसपास ही करते हैं, इस वजह से भी। अगला क्वेश्चन, हमारा देश जल संसाधन की किन किन समस्याओं से जूझ रहा है? जल संसाधन की किन किन प्रॉब्लम से जूझ रहा है? तो हमारा देश जल संसाधन में कई सारी समस्याओं से जूझ रहा है जो कि निम्नलिखित है। सबसे पहले जल की उपलब्धता में कमी। जो जल है पहले हमारे पास बहुत ज़्यादा उपलब्ध होता था अनलिमिटेड मात्रा में, अब उसकी जो उपलब्धता है दिन प्रतिदिन घट रही है क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है। जनसंख्या की वृद्धि होने से खेती बाड़ी भी बढ़ रही है और उसमें सिंचाई की अधिक ज़रूरत पड़ रही है, लेकिन वाटर रिसोर्स हमारे कम होते जा रहे हैं। इसके अलावा शहरों में बढ़ती जनसंख्या, उद्योगों के अंदर इसकी बढ़ती डिमांड और साथ साथ भूमिगत जल जो है वो दिन प्रतिदिन हमारा घटता जा रहा है, जिसकी वजह से नगरों में पेयजल की समस्या, पीने के जल की समस्या बहुत मुश्किल हो गई है। इसीलिए जल की उपलब्धता समय के अनुसार करवाई जा रही है। दूसरा, जल के गुणों में ह्रास हो रहा है। ह्रास का मतलब होता है कमी आना। जो जल है बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है, जिसकी वजह से जल भंडारण की कमी हो रही है और उसमें उस, उसको दूर दूर तक पहुंचाया जाता है और जिसकी वजह से उसमें सूक्ष्म जीव और साथ साथ अपशिष्ट मिल जाते हैं, जिससे जल के जो गुण हैंगे वो उसमें ह्रास होता जा रहा है, उसमें कमी होती जा रही है। आगे भाई आप सभी को बात समझ में, जलीय जो जीव हैंगे उन पे भी इसका बुरा असर पड़ रहा है और जो मनुष्य है तो उसको तो डायरेक्टली उस पर जल के गुणों के उस पर प्रभाव पड़ ही रहा है। जल प्रबंधन की प्रॉब्लम हो हो चुकी है। जल प्रबंधन के लिए देश में अभी भी अपर्याप्त जागरूकता नहीं है। सरकार द्वारा बनाई गई नीतियों को ढंग से क्रियान्वयन नहीं हो पा रहा है। सरकार ने जल को सुरक्षित करने के लिए कई सारी योजना बनाई है, लेकिन वो काफ़ी हद तक निरर्थक रह रही है। हम कह सकते हैं जागरूकता में कमी है, जागरूकता का अभाव है। जल जो है एक सीमित संसाधन है, अगर हम उसका सुरक्षा आज नहीं करेंगे तो पुनः उसका उपयोग नहीं कर पाएंगे, इसीलिए हमें शुद्ध रखना हमारी जिम्मेदारी है और ये जागरूकता हर किसी व्यक्ति के अंदर आनी चाहिए।
तो ये इंदिरा गांधी नहर वाला क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगरों में अपशिष्ट निपटान। अपशिष्ट निपटान मतलब क्या है? आपका कूड़ा करकट जो है, कूड़ा करकट, इसकी, इसको निपटाया कैसे जा सकता है? ये गंभीर समस्या है, कैसे कह सकते हो? तो आप कह सकते हो कि तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या और उसकी, उसके लिए अपर्याप्त सुविधा जो है वो विभिन्न स्रोतों में अपशिष्ट की मात्रा में वृद्धि कर रही है। जैसे अपशिष्ट क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है, जनसंख्या बढ़ रही है तो उसका यूज बढ़ रहा है, और यूज बढ़ने से जो हो रहा है उसके अपशिष्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा, बढ़ता जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल हम देखें कारखाने हो गए जो हमारे, उसकी संख्या बढ़ रही है। इसके अलावा विद्युत गृहों की जन संख्या बढ़ रही है। भवन निर्माण की वजह से अलग अलग प्रकार के प्रदूषण हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा विध्वंस भी हो रहा है, जिसकी वजह से राख, मलबा, इससे प्रदूषण बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और इससे भी नगरों में अपशिष्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है। नगरों में हम देखते हैं वायु प्रदूषित हो जाती है। वायु प्रदूषित क्यों हो रही है नगरों में? वायु प्रदूषित इस वजह से ही हो रही है। अपशिष्ट यानी कचरे को निपटान करना ना होना भी एक बड़ी समस्या है। इसके बिना एकत्र किए छोड़ना, जैसे फॉर एग्जांपल कई बार हम नगरों में क्या करते हैं, पहाड़ बना देते हैं कूड़ों के, जैसे दिल्ली में बाईपास है, गाजीपुर में, और इन, इनसे स्मेल आती है, तो ये भी कचरे निपटान की समस्या है। इसके अलावा कचरा डालने के लिए पर्याप्त स्थान की कमी है आज के, के यहाँ पर, और पर्याप्त जागरूकता के अभाव के कारण उसका पुनर्चक्रण नहीं हो पाता। लोग बाग गीला और ऐसा जो कूड़ा है जिनका हम दोबारा उपयोग नहीं कर सकते या फिर जो हमारे पर्यावरण के लिए ज़्यादा हानिकारक है उसको भी सबको मिलाकर एक जगह फेंक देते हैं। तो लोगों में जागरूकता की कमी है कि किन कूड़े को हम रिसाइकल कर सकते हैं तो उसको रिसाइकल कर लिया जाए, और जिन कूड़ों को हम रिसाइकल नहीं कर सकते तो उसको अलग अलग तरीके से उपयोग कर लिया जाए। भारत में ग्रामीण बस्तियों के विभिन्न प्रकार के लिए उत्तरदायी किन्हीं तीन भौतिक अवस्था को बताना है। तो ऐसी क्या बात है जो भारत में अलग अलग प्रकार की स्थिति है और मानव बस्ती को प्रभावित करता है? तो ये जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारण भी आप इसके अंदर कह सकते हो। तो ऐसे कई सारे भौतिक अवस्थाएँ हैं, जैसे उच्चावाद। भाई जो मानव की बस्ती है वो केवल उन स्थानों पर लगती है जहाँ पर उनकी भूमि जो है मैदानी इलाके हो। पहाड़ी इलाकों पे भी लोग रहते हैं, लेकिन पहाड़ी पर्वतीय इलाकों पे कम लोग रहना निवास करते हैं, क्योंकि वहाँ पर एक तो पेयजल की समस्या हो जाती है। पेयजल की समस्या, पहली बात तो ये होगी आपकी पेयजल की समस्या हो जाती है। दूसरी बात, वहाँ पर संसाधन जो होते हैं वो होते तो बहुत है, लेकिन पर्वतीय इलाकों में नीचे से ऊपर लेके जाना आना ये बड़ी समस्या हो जाती है। जानवरों से सुरक्षित रहना भी एक प्रॉब्लम हो जाती है, तो ये हमारे लिए ध्यान रखना है। दूसरी बात, जल की जहाँ उपलब्धता होगी, इसके अलावा हम ये कह सकते हैं जहाँ पर खनिज संसाधन, खनिज संसाधन, उपजाऊ भूमि हमारे जनसंख्या को प्रभावित करती है। इसके अलावा अगर हम बात करें, इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये जहाँ पर उर्वरक मृदा है हमारी, उपजाऊ भूमि होगी उर्वरक मृदा में, तो ये बसने के लिए हम अधिकतर ऐसे ज़मीन को ही चुनते हैं जहाँ पर ज़मीन उपजाऊ हो, ताकि वहाँ पर कृषि वगैरह कर सके। अगली बात है जलवायु। जलवायु भी हमारी जो है जनसंख्या को प्रभावित करती है, क्योंकि ज़्यादा ठंडा प्रदेश भी मनुष्य नहीं रह पाएगा, ज़्यादा गर्म प्रदेश भी मनुष्य नहीं रह पाएगा। लेकिन जो जहाँ पर ना ज़्यादा गर्मी होगी ना ज़्यादा ठंडा होगी, तो वहाँ पर अनुकूल जलवायु के अकॉर्डिंग लोग रहना पसंद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, भारत में कृषि योग्य भूमि के निम्नीकरण की समस्या गंभीर समस्या हो रही है, बताइए। भारत में कृषि योग्य जो भूमि है वो लगातार कम हो रही है, इसका क्या कारण है? सबसे पहली बात वही रीजन हमको बताना है। एक तो अत्यधिक सिंचाई कर रहे हैं हम, जिसके कारण से जो है जमीन में लवणता और क्षारता इसमें वृद्धि हो रही है। आजकल मनुष्य जो है बहुत ज़्यादा कीटनाशक का उपयोग कर रहे हैं, जिसकी वजह से भी भाई ज़मीन की उपजाऊ क्षमता खत्म होती जा रही है। वनों की कटाई के कारण, वनों की कटाई के कारण भी, अत्यधिक चराई के कारण भी हो रही है, और साथ साथ जल भराव ज़्यादा होने की वजह से भी हो रही है। फसलों को हेर फेर करके बोना, दलहन फसलों को कम बो रहे लोग, दाल की फसलों को, क्योंकि दाल में आप सभी को पता है राइजोबियम नाम का कीड़ा होता है, जो क्या करता है जमीन के अंदर नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ाता है और उससे उसकी उपजाऊ क्षमता बढ़ती है। भाई जमीन जो है इसमें देख रहे हो कि भाई इसके निम्नीकरण हो रहा है, इसका क्या कारण हो रहा है? कारण तो हमने बहुत सारे डिस्कस कर लिया, अब इसके परिणाम बता देते हैं। तो इससे जो मिट्टी है उसकी उपजाऊ क्षमता खत्म होती जा रही है और सॉइल इरोजन हो रहा है, मिट्टी का अपरदन या मिट्टी का कटाव कह सकते हो, मिट्टी का कटाव भी बढ़ रहा है। अगला क्वेश्चन है, भारत में गंदी बस्तियां एक समस्या है, यानी नगरीय अपशिष्ट। देखो सेम क्वेश्चन है लेकिन अलग तरीके से आपसे पूछ रहा है। तो भाई नगरीय बस्तियों में, गंदी बस्तियों में कौन कौन सी समस्या होती है? सबसे पहले चिकित्सा की सुविधा का अभाव रहता है, ये नहीं हो पाती चिकित्सा की सुविधा। दूसरा, यहाँ पर जो होती है घरों का आकार बहुत छोटा होता है, या फिर हम कह सकते हैं घर जो है बहुत चिपके चिपके होते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा होती है और स्वास्थ्य हिसाब से मनुष्य नहीं रह पाता है, खुली हवाएं नहीं आ पाती है घर चिपके चिपके होने की वजह से, स्वच्छ जल नहीं उपलब्ध हो पाता, शौच की सुविधा ज़्यादा नहीं होती नगरों के अंदर, और साथ साथ प्रकाश जो है वो भी कम आता है, जो अंदर के घर होते हैं उनमें प्रकाश भी कम आता है जहाँ पर नीचे के घर होते हैं। वेतन मजदूरी की बात करते हैं तो मजदूरों को कम बहुत सैलरी दी जाती है और बच्चों के लिए अच्छी व्यवस्था का खर्च उठाने में उनके माता-पिता शिक्षा को अच्छी देने में असमर्थ रहते हैं। बहुत सारे बच्चे शहरों में कुपोषण के कारण अनेक प्रकार की बीमारियों से ग्रस्त हो जाते हैं। बहुत सारे गरीब जो है वो नशा पति के कारण अपराध को बढ़ावा मिलता है, नशा वगैरह करने लगते हैं, इसकी वजह से ये बस्तियां अधिकतर रेलवे लाइनों के साथ पार्कों में या फिर खाली स्थानों पर पड़ जाती है जो अवैध रूप से कब्जे किए होते हैं। इन बस्तियों में लोग जो है ग्रामीण पिछड़े इलाकों से प्रवासित होकर रोजगार की तलाश में आते हैं और वहीं बसकर रह जाते हैं। तो ये सारी की सारी समस्याएं।
अगला क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन लॉजिकली भी आता है, अगर आपको पहाड़ी क्षेत्र की नियोजन के लिए कहा जाए तो आप किन किन बातों को प्राथमिकता देंगे, यानी पहाड़ी क्षेत्र का विकास करना है, अगर आपको ये काम दी, दिया जाए तो आप क्या क्या काम करोगे उनके लिए। तो हम कह सकते हैं पहाड़ी क्षेत्रों के विकास के लिए अगर काम करने के लिए दिया जाए तो उसमें हम उनकी भू आकृति कैसी है इसको देखेंगे, सामाजिक पारिस्थितिक तंत्र उनका सामाजिक तंत्र कैसा है, आर्थिक तंत्र कैसा है और पारिस्थितिक तंत्र क्या है, इन सबको ध्यान में रखकर हम उनके लिए पॉलिसी बनाएंगे। सबसे पहली बात तो सभी लोग लाभान्वित हो, यानी फायदा सबको मिले, इसका ध्यान रखेंगे। केवल प्रभावशाली या फिर जो बहुत ज़्यादा संपन्न लोग हो वही उन्हीं को फायदा ना मिले, इसका ध्यान रखेंगे। दूसरा पॉइंट, स्थानीय संसाधन और जो है प्रतिभाओं का विकास हो, यानी स्थान में उस स्थान पर संसाधनों का और प्रतिभाओं का विकास हो ताकि लोग आत्मनिर्भर भी बन सके। तीसरी बात हम क्या कर सकते हैं, जीविका निर्वाह अर्थव्यवस्था को बनाएंगे, ऐसी अर्थव्यवस्था बनाएंगे जिससे व्यक्ति अपनी जीविका को आसानी से चला सके। साथ ही साथ जो गरीब लोग हैं, बहुत ज़्यादा पिछड़े लोग हैं, उनका व्यापारियों के द्वारा या फिर अमीर लोगों के द्वारा शोषण ना हो। पिछड़े क्षेत्रों में बाजार की सुविधा उपलब्ध कराएंगे ताकि श्रमिकों को अधिक लाभ पहुंच सके और पारिस्थितिक तंत्र जो है उसको भी संतुलित बनाए रखने में मदद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जो जलाशय है यानी नदियां हैं, तालाब है, नहर है, वो प्रदूषण करने के लिए उद्योग किस प्रकार जिम्मेदार है, आप इसको उत्तर देना है। तो आप कहेंगे उद्योगों में जो है अवांछित उत्पाद पैदा करता है, जिससे उद्योगों में कचरा, प्रदूषण, अपशिष्ट जो है, जहरीली गैसें हैं, वो बेसिकली वो शहरों के हवाओं में गैसें तो फैल जाती है, लेकिन जो अपशिष्ट होता है उसे नालियों के थ्रू सीधा नहरों में, नदियों में प्रवाहित कर दिया जाता है। अधिकतर कचरे जो है वो जो है जल या झीलों में विसर्जित कर दिया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप जल में रसायनों की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है और उसमें जलीय जीव जो होते हैं उनकी मृत्यु हो जाती है। मनुष्य ऐसे जलीय जीव को, मछलियों वगैरह को खाते हैं तो मनुष्य को भी अनेक प्रकार की बीमारियां हो जाती है। सर्वाधिक जल प्रदूषण जो है वो कौन करता है? चमड़ा उद्योग, लुगदी उद्योग, कागज उद्योग, वस्त्र उद्योग, ये सबसे ज़्यादा प्रदूषण करते हैं। और रासायनिक अवशोषण ना होने की वजह से जल प्रदूषित हो रहा है और उसके जल का पुनर्चक्रण जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हमारे लिए होता जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, कोलकाता पतन ब्रिटिश भारत की राजधानी होने का गौरव प्राप्त है, किंतु अब उसमें से एक पतन उसकी सार्थकता उसने खो दी। यानी पहले कोलकाता पतन जो है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था जब अंग्रेजों का शासन था, लेकिन अब जो है उसने अपनी इंपॉर्टेंस जो है वो धीरे धीरे कम कर दी है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, इसका आंसर हम लिखेंगे, इसका आंसर जो है निम्नलिखित है। इसके बाद में यह पतन हुगली पतन, यह हुगली नदी द्वारा लाई गई गाद की समस्या से जूझता जूझता रहा है। यानी आपको पता है हुगली नदी अपने साथ में जो भी कचरा वगैरह लाती है तो उसकी वजह से कोलकाता पतन के आसपास कीचड़ या फिर ऐसी समस्या हो जाती है। दूसरा इसका एक अनुषंगी पतन है आपका हल्दिया पतन और विशाखापट्टनम पत्तनम। तो बहुत सारे आपके जो पत, शिप है वो हल्दिया पतन की तरफ़ ट्रांसफ़र हो जाते हैं या विशाखापट्टनम चले जाते हैं। इसकी वजह से भी इसकी सार्थकता धीरे धीरे खोने लगा है कि लोग जानते हैं कि अगर हम कलकत्ता में जाएँगे तो वहाँ पर बहुत जाम मिलेगा, इसलिए लोग या तो हल्दिया पत्तन की तरफ़ चले जाते हैं या विशाखापट्टनम पत्तन की तरफ़ चले जाते हैं। इस पतन पे अधिक जो है संकुलता बढ़ गई है, यानी जाम ज़्यादा बढ़ने की वजह से संकुलता का मतलब एडजस्टमेंट बहुत ज़्यादा होने लगा है। जैसे पुरानी दिल्ली में जाओगे, आप देखोगे कि नॉर्मली प्लेटफॉर्म क्या होता है, आपको प्लेटफॉर्म बोलोगे कि एक प्लेटफॉर्म इस तरफ़ होगा, एक रेलवे ट्रैक इधर, एक इधर, एक के दो तरफ़ होते हैं, लेकिन उसमें क्या इतना बड़ा उसको बना दिया गया है कि यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म नंबर यहाँ दो, फिर आगे तीन, फिर इधर चार है तो इधर पाँच है तो इधर छः है, क्योंकि इसको और लंबा, क्योंकि इसकी चौड़ाई तो बढ़ा नहीं सकते, तो इसकी लंबाई ही बढ़ा दी गई है। ठीक इसी प्रकार से वहाँ पर भी है। पच्चीसवां क्वेश्चन है आज की क्लास का, सांझी संपदा जो है छोटे किसानों के लिए और महिलाओं के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को वैसे क्वेश्चन मैंने बता दिया, लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ। देखो ग्रामीण इलाकों में बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो बहुत छोटे किसान हैं, जिनकी पास खुद की ज़मीन नहीं है, तो वो क्या करते हैं, सांझी संपदा पर निर्भर है, वो पशुपालन करते हैं। ये मैंने क्वेश्चन बताया था। बहुत सारी महिलाएँ जो हैं वो चारे के लिए, ईंधन के लिए लकड़ी इकट्ठा करती है। तीसरा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वनों में जो फल, रेशे, गिर, औषधि मिलती है उसको उपलब्ध कराते हैं और उसको बाजारों में बेचते हैं। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण बस्ती और नगरीय बस्ती में कैसा डिफरेंस है, इसको आपको बताना है। तो ग्रामीण और नगरीय बस्तियों में कई तरीके की डिफरेंस है। सबसे पहली बात तो ग्रामीण इलाकों की बात करते हैं, यहाँ पर लोग अपनी जीविका के लिए अधिकतर प्राथमिक क्रियाकलाप करते हैं ग्रामीण इलाकों में, जैसे कृषि, पशुपालन, मछली पालन, ये आपको याद रखना है। ग्रामीण बस्ती में जो है उत्पादित सब्जियां, फूल, फल, अनाज ऐसे उत्पादन ज़्यादातर गाँव में होते हैं। इसके साथ साथ ग्रामीण लोग जो है वो एक स्थान से छोड़कर दूसरे स्थान पर जाकर बसते हैं, प्रवास करते हैं, ज़्यादातर प्रवास करते हैं। जो नगरीय बस्ती के लोग हैं वो ज़्यादातर द्वितीय तृतीय क्रियाकलाप करते हैं। वहीं अगर हम ग्रामीण लोग की बात करते हैं वो प्राथमिक क्रियाकलाप करते हैं। दूसरा पॉइंट, नगरीय बस्ती में लोग विनिर्माण उद्योग में काम करते हैं या साथ ही साथ सेवा सेक्टर में काम करते हैं। तीसरी बात, उत्पादित वस्तुओं को विनिर्माण करते हैं और साथ ही साथ में यहाँ पर बहुत ज़्यादा गतिशीलता पाई जाती है, एक जगह से दूसरी जगह पर लोग यहाँ पर, जो ग्रामीण इलाके से यहाँ पर लोग आकर बसते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से देश को कैसे लाभ प्राप्त होता है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से देश को लाभ इस तरीके से प्राप्त होता है, कोई विदेशी कंपनी जब हमारे देश में आती है तो हमारे देश को कर मिलता है, टैक्स मिलता है, उस टैक्स से हमारा देश को फायदा पहुंचता है। तो आजकल जटिल अर्थव्यवस्था में बड़े से बड़ा राष्ट्र भी पूर्णतः आत्मनिर्भर नहीं हो सका, यानी कोई भी देश पूरी तरीके से आत्मनिर्भर नहीं है कि खुद अपना विकास कर ले, इसीलिए उसे या तो वो उत्पादन ज़्यादा करता है तो उसे बेचने के लिए बाजार चाहिए, या फिर उसके पास टेक्नोलॉजी है तो भी उसे बाजार चाहिए। तो हर एक देश विश्व के आज एक दूसरे से किसी न किसी वस्तुओं के लिए जुड़े हुए हैं।
और ये जो ज़रूर ज़रूरत है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का आधार बनती है। और इसी वजह से जब एक देश से दूसरे देश में आवश्यक वस्तुएँ जाती है तो इससे क्या होता है, निर्यात बढ़ता है और निर्यात बढ़ने के साथ साथ आवश्यकता की चीज़ें भी एक दूसरे के देश में जाती है। तो इससे हर एक देश को, जैसे हमारे देश में कृषि अच्छी होती थी तो उद्योग हमारे देश में दूसरे देशों से आगे, इंडस्ट्रीज दूसरे देशों से आगे, इंजीनियर दूसरे देशों से आगे, शिक्षा दूसरे देशों से आगे, तो व्यापार को इस तरीके से बढ़ावा मिलता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार देश में अपने बाजारों को विस्तार करने में, यानी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से देशों में बाजार बनते जा रहे हैं आजकल। आपको पता है स्वास्थ्य जो है, स्वास्थ्य जो है ये भी आज के ज़माने में एक बड़ा इंडस्ट्री बन के उभरा है, स्वास्थ्य जो है हमारा। तो आजकल बहुत सारे अमेरिका की कंपनी जो है भारत के अंदर अपना इलाज करवाने, क्योंकि बहुत से लोग विदेश जाते हैं तो बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, तो उन्होंने क्या कर दिया, ये सुविधा हमारे देशों में अपने हॉस्पिटल खोल के प्रदान कर दी है कि आप डायरेक्टली यहाँ पर अपना इलाज करा सकते हो। जैसे बताया गया आज के ज़माने में इंटरनेट जो है वो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली हो गया है। क्यों इंटरनेट इतना प्रभावशाली हो गया है, इस वाले क्वेश्चन में आपको ये एक्सप्लेन करना है। तो वर्तमान समय में बात करेंगे तो इंटरनेट जो है वो बहुत प्रभावशाली हो गया है, जिसके पीछे निम्नलिखित विशेषता है। सबसे पहले इंटरनेट पे हम जो भी जानकारी इकट्ठा करना चाहे इकट्ठा कर सकते हैं, उसमें हमें अलग-अलग प्रकार के आंकड़े भी मिल जाते हैं। दूसरी बात, नगरीय क्षेत्रों में इसका व्यापक उपयोग किया जा रहा है। स्टूडेंट से लेकर टीचर से लेकर पेरेंट्स से लेकर हर कोई इसका यूज़ कर रहा है। व्यापार से लेकर जानकारी से लेकर हर क्षेत्रों में इसका उपयोग करता जा रहा है। इसके उपयोगकर्ता जो है ईमेल के माध्यम से लगातार सूचनाओं को, यानी ईमेल एड्रेस होता है, इसके माध्यम से आप इंटरनेट पे जुड़ते हो और अलग-अलग प्रकार की सूचनाएँ प्राप्त कर पाते हो। ई कॉमर्स इलेक्ट्रॉनिक का लेन देन भी यहाँ पर हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास डिजिटल करेंसी के थ्रू आप दूसरे लोगों से पेमेंट कर पाते हो। ई कॉमर्स के थ्रू आप अपने वस्तु को घर बैठे बैठे बाजार में बेच पाते हो या दूसरे लोगों को बेच पाते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29 है, मुंबई पतन देश का सबसे बड़ा पतन है। ये आप कैसे कह सकते हो? तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक प्राकृतिक बंदरगाह है और गहरे जल के कारण बड़े-बड़े जहाज जो है वो सुरक्षित रूप से यहाँ पर आ जाते हैं। इसमें 54 गोदियां हैं और तेल का विशालतम टर्मिनल है ये। इसके बाद में यह पतन मध्य पूर्व और साथ साथ भूमध्य सागरीय देशों, उत्तरी अफ्रीका के देशों, उत्तरी अमेरिका के देशों के साथ और यूरोप के देशों के साथ यहाँ की दूरी कम है। मुंबई अगर आप देखोगे तो इस तरफ से मुंबई है, यहाँ से हम एक तो अरब कंट्री के साथ व्यापार कर सकते हैं, इधर से हम अफ्रीका से व्यापार कर सकते हैं, इससे उत्तर अमेरिका से, इससे हम यूरोप से व्यापार कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास मार्ग उपलब्ध होता है। अगला, यह भारत में एक महत्वपूर्ण औद्योगिक व्यापारिक केंद्र भी है, उद्योग का भी केंद्र है इसीलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि क्षेत्र, जो हमारे कृषि क्षेत्र नहीं, यहाँ पर कृषि क्षेत्र आएगा। कृषि क्षेत्र के भू उपयोग में अधिकतर उस क्षेत्र की आर्थिक क्रियाओं की प्रकृति पर निर्भर करती है। यानी कृषि कितनी ज्यादा होगी ये उस आस पड़ोस की क्षेत्र के जो प्राकृतिक परिवेश है उस पर निर्भर करता है। ये आप सभी को याद रखना है। आप ये कैसे तीन उदाहरण देकर कह सकते हो। यहाँ पर कृषि नहीं किसी क्षेत्र ही होगा, सॉरी यहाँ पर ये क्वेश्चन ठीक लिखा था।
जो ये आपका कोई भी क्षेत्र है, किसी भी क्षेत्र में भू उपयोग उसके आर्थिक क्रियाओं पर निर्भर करता है। जैसे अर्थव्यवस्था का आकार कैसा है, इसमें उत्पादित वस्तुएँ तथा सेवाओं का मूल्य के संदर्भ में समझा जाता है। और सम, अगर हम देखें समा, समय के साथ साथ जनसंख्या बढ़ने की वजह से भूमि पे दबाव बढ़ता गया है और जिसकी वजह से जो सीमित भूमि थी पहले जिन भूमियों को हम कृषि क्षेत्र में यूज़ नहीं करते थे उनको भी धीरे धीरे हमने यूज़ करना शुरू कर दिया है। अर्थव्यवस्था की संरचना, अर्थव्यवस्था की संरचना लगातार बढ़ती जा रही है। सेकेंडरी एक्टिविटी और थर्डरी एक्टिविटी जो है आप सभी की, उसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि हो रही है। लोग बाग प्राथमिक और द्वितीय क्रियाकलाप को छोड़कर उसमें ज़्यादा जा रहे हैं। कृषि क्रियाकलाप जो है उसमें भी योगदान बढ़ रहा है, अर्थव्यवस्था भी बढ़ने में मुख्य भूमिका निभा रही है। ऐसे लोग जो कृषि कार्य करते थे वो कृषि कार्य में आज भी लगे हुए हैं। हालाँकि जो भूमिहीन किसान थे, खेतीहीन किसान थे, वो लोग आजकल खेती नहीं कर रहे क्योंकि जनसंख्या बढ़ने के कारण कृषि पे दबाव भी बढ़ रहा है, तो ये ज़रूरी हो गया हमारे लिए। अगला पल्ली बस्ती है, इसके बारे में हमने डिस्कस किया ही था तो इस पर ज़्यादा डिस्कस यहाँ पर नहीं करेंगे। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। B R O border road organisation यानी सीमा सड़क संगठन जो है ये क्यों इंपॉर्टेंट है? तो 1960 में सीमा सड़क संगठन की स्थापना की गई। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? देश का उत्तरी भाग और उत्तर पूर्वी भाग जो है वहां पर सड़कें निर्माण करना और आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा देना। रक्षा की तैयारी की वजह से हमको सीमावर्ती सड़कें जो है वो मजबूत बनानी पड़ती है। इसके बाद में यहाँ पर अति ऊंचाई वाले जो पर्वतीय इलाके हैं जैसे चंडीगढ़, मनाली, लेह वाले जो रोड है उनको जोड़ने वाली इसने सड़कें बनाई है और ऊंचाई वाले स्थानों पर बर्फ हटाने का काम भी इसका होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए कि 1990 के दशक में उदारीकरण की नीति हमने जो अपनाई है, हमने जो 1990 में एलपीजी मॉडल अपनाया है उससे भारत की अर्थव्यवस्था को कैसे प्रभावित किया है या फायदा पहुंचा है। तो उदारीकरण की नीति अपनाने के बाद में हमारे देश में उन्मुक्त बाजार या मुक्त बाजार को बढ़ावा मिला है। ग्रामीण इलाकों में विकास जो है वो थोड़ा सा बढ़ने लगा है। विदेशी कंपनी हमारे देश में ज़्यादा आने लगी है। इस नीति के कारण जो है सरकार ने कृषि क्षेत्र की योजनाओं को पीछे कर दिया है। यानी सरकार द्वारा पहले जैसे सब्सिडी जैसी व्यवस्था नहीं दी जाती थी तो अब सब्सिडी जैसी व्यवस्था भी देनी शुरू कर दी सरकार ने, ताकि लोग बाग कृषि कार्य को ना छोड़े। लोगों के लिए जो है लोन की व्यवस्था, ऋण की व्यवस्था भी बैंकों ने या अन्य लोगों ने प्रदान करनी शुरू कर दी है ताकि लोग कृषि कार्य को ना छोड़े। अगला, किसानों के लिए बीज, उर्वरकता, कीटनाशक जो है मिलने वाली जो छूट है उसमें कमी आई क्योंकि विदेशी कंपनी भी हमारे देश में आ गई है, जिससे कंपटीशन बढ़ गया है। ग्रामीण जो ऋण उपलब्ध होता था उसमें भी थोड़ी सी रुकावटें पैदा होनी शुरू हो गई है और अंतरप्रदेशीय विषमता जो है वो बढ़ गई है। भारत की अर्थव्यवस्था में कृषि क्यों जरूरी है, ये क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है। भारत एक कृषि प्रधान देश है, इसीलिए भारत की अर्थव्यवस्था में कृषि का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। देश की कुल श्रमिकों की शक्ति का 80 परसेंट जो है कृषि भाग्य का या डाटा जो है 2011 का है, ये अभी का डाटा नहीं ध्यान रखना है। देश की कुल राष्ट्रीय आय का 26 परसेंट जो है कृषि से ही आता है।
छब्बीस परसेंट जो है हमारे देश की इनकम जो है कृषि से आती है। कृषि से कृषि प्रधान उद्योग और कच्चा माल मिलता है, जैसे सूती वस्त्र उद्योग है, जूट उद्योग है, चीनी उद्योग है, ये भी याद रखना है। कृषि से ही पशुओं के लिए चारा आता है और कृषि से ही भारत की अर्थव्यवस्था की आधारशिला है, यानी ये बेसिकली हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने में भी इसकी मुख्य भूमिका है। वर्षा जल संग्रहण किसे कहते हैं? वर्षा जल संग्रहण हमारे लिए क्यों जरूरी है ये बताना है और इसका क्या पांच उपयोग है। हम बात करेंगे वर्षा के जल को रोकने के लिए एकत्रित करने की जो विधि है वो वर्षा जल संग्रह कहलाती है। इसमें हम क्या करते हैं, पानी की उपलब्धता को बढ़ा, पानी की जो उपलब्धता है जो यूज है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। इसके लिए जैसे सिंचाई के लिए, पशुओं के लिए जल बहुत ज़्यादा उपयोगी है, इसीलिए वर्षा का जो जल है वो हम स्टोर करके रखते हैं। दूसरी चीज़, भूमिगत जल के स्तर नीचा होता जा रहा है, जिसकी वजह से वर्षा जल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मृदा अपरदन हो रहा है, बाढ़ को रोकने के लिए भी हम लोगों के लिए वर्षा जल जो है संग्रह करना जरूरी है, क्योंकि वर्षा जब ओवरफ्लो होकर दूसरी जगहों पर जाने लगता है तो वहाँ पर बाढ़ आ जाती है। अगर हम वर्षा जल को संग्रह कर लें, वर्षा जल को ही बचा लें तो बाढ़ आएगी नहीं। पहले आपका उसको पंप करने वाली नीति लागू करनी चाहिए जिससे ऊर्जा के संसाधन हमारे बच सके, लोगों में जो है समस्या समाधान की प्रवृत्ति बढ़ाई जा सके, प्रकृति से मधुर संबंध बनाने में सहायक हो सकता है। बस ये आप याद रखना है आप सभी को। अगला इंपॉर्टेंट है कोंकण रेलवे के बारे में, तो ध्यान रखना है भारत में कोंकण रेलवे का निर्माण कब हुआ, इसकी क्या विशेषता है। तो कोंकण रेलवे का निर्माण 1998 में हुआ। इसकी प्रमुख विशेषता ये है, यह जो है महाराष्ट्र में रोहा नाम की जगह है, महाराष्ट्र में रोहा नाम की जगह है और कर्नाटक के मैंगलोर को जोड़ती है। यह 760 किलोमीटर लंबी है। ये 146 नदियों को पार करता है, 200 पुल को और इक्यानवे सुरंगों को पार करता है। इस मार्ग को अगर हम देखें तो इस पे एशिया का सबसे बड़ा सुरंग है जो कि 6.5 किलोमीटर का सुरंग है। सोचो, इस परियोजना में कर्नाटक, गुजरात, सॉरी, कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र तीन राज्य शामिल है। जल संभर प्रबंधन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको ध्यान रखना है। सरकार ने जल संभर प्रबंधन के लिए क्या कदम उठाए? तो जल संभर प्रबंधन का मतलब है धरातल जल और भौम जल, उन दोनों की दक्षता का प्रबंधन करना, इन दोनों तरह के जल को सुरक्षित करना, यही जल संभर प्रबंधन कहलाता है। इसमें जल व्यर्थ ना हो, इसका हम विशेष ध्यान देते हैं। इसमें भूमि जल और जलीय पौधे, प्राणियों, इन सभी के लिए जल की आवश्यकता है और इसीलिए जल संरक्षण करना हमें बहुत जरूरी है। सरकार द्वारा इसे एक हरियाली, केंद्र सरकार द्वारा जल को सुरक्षा करने के लिए एक परियोजना चलाई गई है, जिसके तहत ग्रामीण इलाकों में राज्य सरकार से अनुरोध किया गया है कि जल की समस्या को दूर करे और जल की समस्या घर घर तक जो है प्रॉब्लम जो घर की है, जल की है, उसको रिजॉल्व कराया जा सके। स्टेट गवर्नमेंट इसके लिए काम करेगी और ताकि इसके साथ साथ वहाँ के लोग जो है वो वनारोपण को भी करें, मत्स्य पालन भी करें और सिंचाई भी कर सकें, ये सारे काम। अगला है नीरू मीरू कार्यक्रम, ये आंध्र प्रदेश में चलाया गया है, जिसका तात्पर्य जल और आप है। नीरू मीरू का मतलब क्या है? जल और आप। इस कार्यक्रम के तहत स्थानीय लोगों को जल संरक्षण की विधियां सिखाई गई है कि जल कैसे बचाया जा सकता है। अगला है आपका आपका अरवारी पानी संसद, ये राजस्थान में आपका जोहड़ की खुदाई और रोक बाँध बनाई गई, यानी जल को बाँध के थ्रू पानी का जो है उसको बचाया जा सकता है। इसके अलावा चौथा पॉइंट हम ये देखेंगे कि तमिलनाडु की सरकार ने घरों में जल संग्रह करने के लिए आवश्यक व्यवस्था करवाई है और स्थानीय लोगों के लिए जागरूकता भी बढ़ाई गई है और ये कह दिया गया है कि हर एक व्यक्ति जो है वो वर्षा जल को संग्रह करने में अपनी मुख्य भूमिका निभाएगा। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यह है कि कृषि और कृषि से संबंधित जितने भी क्रियाकलाप हैं, चाहे वो उद्यान के हैं या फिर वानिकी के हैं, तो उसमें जल की उपलब्धता को पूर्ति कर सके, कृषि उत्पादन जो है उसमें वृद्धि कर सके और पर्यावरण में जो भी कमी हो रही है उसको क्या किया सके, रोका जा सके। अगला पॉइंट आप सभी के लिए विशुद्ध बुआई और एकल बुआई जो है ये क्षेत्र कौन सा है? तो शुद्ध बुआई क्षेत्र वो होता है जिस क्षेत्र में वर्षा में बोया गया कुल फसल जो होता है, यानी जिन क्षेत्रों में वर्षा के टाइम पे फसल बोई जाती है वो शुद्ध बुआई क्षेत्र कहलाती है। सकल बोया गया क्षेत्र वो होता है जहाँ पर विशुद्ध बुआई तथा विशुद्ध क्षेत्र का वह भाग जिसपे कृषि योग एक बार किया गया, यानी कृषि जो है कम से कम एक बार उसमें की गई हो तो वो विशुद्ध बुआई क्षेत्र कहलाती है। बंजर भूमि, बंजर भूमि वो होती है जहाँ पर कृषि नहीं होती और कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, मतलब कृषि योग्य तो होती है लेकिन उसे हम प्रति छोड़ देते हैं। जैसे बंजर भूमि वह भूमि होती है जो भौगोलिक दृष्टि से कृषि के लिए उपयुक्त नहीं होती, जैसे जहाँ पर बहुत ज़्यादा वन है, उबड़ खाबड़ है, भूमि रेगिस्तानी रेतीली इलाका है, बहुत ज़्यादा खड्डे हैं, तो वो बंजर भूमि के तहत आ जाती है। कृषि योग्य व्यर्थ भूमि यह है कि भाई पिछले पाँच वर्ष या उससे भी अधिक समय से जमीन व्यर्थ पड़ी है और तकनीकी के जरिए से कृषि क्षेत्र के योग्य उसको बनाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए है, भारत में कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पर भौम जल अत्यधिक उपयोग हो रहा है और उसका दुष्परिणाम क्या है। तो भौम जल मतलब धरती का जो जल है, भूमि का जो जल है, उसका बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है, जिससे क्या प्रॉब्लम हो सकती है। पंजाब, हरियाणा और साथ साथ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भौम जल का स्तर बहुत ज़्यादा नीचे हो गया है। जल बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, इसीलिए ज़मीन का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा नीचे जा चुका है। राजस्थान, महाराष्ट्र, इन सब इलाकों में जल निकालने के कारण भूमि जल में जो है आपका फ्लोरोड मात्रा बढ़ गई है, फ्लोरोड की मात्रा बढ़ गई है, यानी जल निकल गया है और ज़मीन में कंकरीला पत्थर, कंकरीली चीज़ जो है वो बढ़ गई है। पश्चिम बंगाल और बिहार के कुछ भागों में इतनी ज़्यादा संख्या में भाई जल निकाल लिया गया है बहुत ज़्यादा संख्या में, और पानी की प्राप्त होने वाली जो ऊर्जा संसाधन है वो भी समाप्त होता जा रहा है। ऊर्जा संसाधन के अपरंपरागत स्रोत कौन कौन से हैं? जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जलीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, ये सारे के सारे ऊर्जा जो है ये नए ऊर्जा के स्रोत हैं, अपरंपरागत है, ये पर्यावरण को प्रदूषण नहीं पहुंचाते, पर्यावरण के अनुकूल है, ध्यान रखना आप सभी को। पवन ऊर्जा पूर्ण रूप से प्रदूषण मुक्त है।
ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, वर्तमान में प्रतिभूमि और पुरातन भूमि में क्या अंतर है? वर्तमान प्रतिभूमि का मतलब है, प्रति का मतलब वो क्षेत्र जहाँ पर कृषि योग्य है परंतु उसको खाली छोड़ा गया है। वर्तमान में जो प्रतिभूमि है ये वो क्षेत्र है जहाँ पर एक वर्ष या उससे अधिक समय से खेती नहीं गई है और रीजन क्या है, भूमि की जो उर्वरा क्षमता बढ़ाने के लिए उसको खाली छोड़ दिया जाता है। और पुरातन प्रतिभूमि वो भूमि होती है जिसमें एक वर्ष से अधिक किंतु पाँच वर्ष से कम साल हो, खेती योग्य हो लेकिन खेती ना किया गया हो, तो इसे पुरातन प्रतिभूमि कहते हैं। आपको याद रखना है। ये वाला क्वेश्चन अब आप देखोगे, भारत में उद्योग जल संबंधित प्रदूषण किस कारण, यानी उद्योग जो है जल प्रदूषण क्यों कर रहा है, ये आपको बता रहा है। तो ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया। भारत की कृषि के लिए हरित क्रांति की क्या भूमिका है, तो बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका है भारत के अंदर। 1960 के दशक से ही अगर हम देखें तो खाद्यान्न की जो प्रॉब्लम थी हमारी, वो प्रॉब्लम को रिजॉल्व कराया गया है। और जो है यूपी, पंजाब, हरियाणा, ये वो प्रदेश है आपके जहाँ पर कृषि योग्य जो भूमि थी उस पर सिंचाई की अच्छी व्यवस्था कराई गई है, नई किस्म के बीज विदेशों से मंगाए गए और किसानों के लिए जो है निवेश करने के लिए ऋण की व्यवस्था करवाई गई है। इससे उत्पादन में वृद्धि हुई है। आप सभी को ध्यान रखना है, उन्नत किस्म के बीज बाहर से मंगाए, सिंचाई की व्यवस्था अच्छी कराई गई है, रासायनिक उर्वरक मंगाए गए, कीटनाशक मंगाए गए, बहुत सारी मशीनें भी क्या की गई है, मंगाई गई है। इसके साथ साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है जो है छोटी कृषि जोत और कृषि योग्य भूमि में क्यों वृद्धि हो रही है। तो भारत में कृषि की दो प्रमुख समस्या है। एक छोटी कृषि जोत का मतलब है जनसंख्या बढ़ने के कारण भूमि का आकार जो है सिकुड़ता जा रहा है। लगभग 60% किसान जो है खेतों का आकार एक हेक्टेयर से भी कम हो चुका है। जनसंख्या बढ़ने की वजह से किसानों की जो भूमि है वो कम हो रही है, जिसकी वजह से खेती बाड़ी ज़्यादा फायदेमंद नहीं रह गई है, ज़्यादा उत्पादन किसान नहीं कर पाता, जिसकी वजह से। दूसरा, कृषि योग्य भूमि का जो है निम्नीकरण। कृषि योग्य भूमि है लेकिन वो एक गंभीर समस्या से जूझ रही है, अगर लगातार उपज उस पर करते भी रहेंगे तो उससे एक प्रॉब्लम ये हो सकती है कि भविष्य में उसकी उपजाऊ क्षमता बिल्कुल खत्म हो जाए या बंजर हो जाए। तो इसीलिए उस पर अत्यधिक सिंचाई भी नहीं की जाती और साथ साथ भूमि का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो लवणीय भी हो सकता है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये है कि भाई भारत में सड़क जाल जो है विश्व में दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा सड़क जाल है। तो आप कैसे कह सकते हो ये भारत के लिए इंपॉर्टेंट है? तो भारत में सड़कों की कुल लंबाई बासठ पॉइंट सिक्सटीन लाख किलोमीटर है, पहला पॉइंट। प्रतिवर्ष सड़क की जो लगभग जो है प्रतिवर्ष सड़कों के द्वारा लगभग 85 परसेंट यात्री और सत्रह सेवेंटी परसेंट जो है परिवहन से एक जगह से दूसरी जगह पर वस्तु को और व्यक्ति को लाया ले जाया जाता है। तीसरी बात, नगरों में इसकी डेंसिटी ज़्यादा है, यानी नगरों में सड़क जो है घनत्व बहुत ज़्यादा है, ग्रामीण में कम है। सड़कों के विकास हेतु बहुत सारी परियोजना सरकार द्वारा लागू लागू की जा रही है, जैसे प्रधानमंत्री ग्रामीण विकास योजना के अंतर्गत गांवों की सड़कों को अन्य जो नगरों की सड़कें उससे जोड़ना है। बहुत सारे सुपर एक्सप्रेस वे का निर्माण करवाया जा रहा है।
इसके साथ साथ सारे ऐसे इलाके, ये तो क्वेश्चन अलग ही है। हाँ, यहाँ पर क्वेश्चन ये है, भारत में अपरंपरागत ऊर्जा के पाँच स्रोत के नाम बताने, जैसे भारत में या फिर अपरंपरागत ऊर्जा के जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा और जैव ऊर्जा। तो भाई सौर ऊर्जा की बात करते हैं तो सौर ऊर्जा भारत के पश्चिमी गुजरात के आसपास में, राजस्थान में बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर सूर्य की किरणें तेज पड़ती है तो सूर्य की किरणें से बिजली वगैरह हम बना सकते हैं। विकास का अत्यधिक, विकास की अधिक संभावना यहाँ पर ज़्यादा है। इसके अलावा ये पॉइंट नहीं है। पवन ऊर्जा जो है राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु इन क्षेत्रों में मौजूद है। इसके अलावा ज्वारीय ऊर्जा जो है, इससे ज्वार भाटा जब जब समुद्र के अंदर आता है तो उससे भी जो है ऊर्जा उत्पन्न की जा सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है भूतापीय ऊर्जा, जो भूतापीय हिमाचल प्रदेश वगैरह के इलाके हैं वहाँ पर व्यापक रूप से इसकी संभावनाएँ मौजूद है। इसके अलावा जैव ऊर्जा जो बायोगैस है, गोबर गैस है, उसका उपयोग भी हम कह सकते हैं भू ज्वारीय ऊर्जा सॉरी जैव ऊर्जा के रूप में हो रहा है। खाद कंपोस्ट को सड़ा गलाकर हम इसको यूज कर सकते हैं। सतत कृषि के लिए कृषि राष्ट्रीय मिशन का क्या महत्व है? सतत कृषि मतलब लगातार कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये पारिश्रमिक और जलवायु को अनुकूल बनाने के लिए चीज़ों को बढ़ावा दे रहा है। एक तो विशिष्टता एकीकृत सामग्री प्रदान करने की और जो हमारी मिट्टी है उसमें उसकी क्षमता को इंक्रीज करने की कोशिश कर रहा है। सरकार द्वारा परंपरागत कृषि के विकास और राष्ट्रीय कृषि विकास की योजनाओं को आपस में जोड़ा जा रहा है। वायु प्रदूषण क्या है ये तो सबको पता है, इसके क्या क्या स्रोत हैं। तो वायु प्रदूषण जैसे धूल, धुआँ, जहरीली गैस, दुर्गंध, वाष्प, इसकी वजह से जीव जंतु के लिए जो हानिकारक गुण जो है वायु में मिलते जा रहे हैं, यही वायु प्रदूषण कहलाता है। इसके स्रोत क्या है? तो जीवाश्म ईंधन का दहन, खनन कारण, उद्योगों का कचरा निपटान होना, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट का कार्य होता है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन जि, जिसके पीछे ऑक्साइड लग रहा है वो सारी की सारी जो गैस है वो हमारे पर्यावरण पे बुरा प्रभाव डाल रही है। स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव क्या पड़ रहा है? मनुष्य को सांस की बीमारी हो रही है, रक्त संचार से संबंधित बीमारी हो रही है, कोहरे की समस्या हो रही है, लोगों को दिखाई देना कम हो गया है। तो ये भी प्रॉब्लम हमारे सामने निकल कर आ रही है। तो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है। इसमें आपसे पूछा गया भारत में आधुनिक नगरों में कई नगर अंग्रेजी शासन में विकसित हुए, यानी अंग्रेजों के शासन के दौरान कौन-कौन से नगर विकसित हुए, इसमें आपको ये बताना है। तो हम कहेंगे बिल्कुल जी ये बात सच है कि भारत में आधुनिक नगर में से कई नगर जो है अंग्रेजी शासन के आने के बाद विकसित हुए, जैसे व्यापारिक।
उद्देश्यों से जो भारत के समुद्र के तट के जो क्षेत्र हैं वो नगरों को विकास रूप में किया गया है। दूसरे नंबर पे आप बोलोगे आपका कंटेनमेंट कैंप, कंटेनमेंट या कंटोनमेंट कैंप कौन से होते हैं, जिसे बोल देते हैं हम आप सभी के गैरोसीन नगर, या फिर जो कैंप होते हैं जहाँ पर सैनिक वगैरह रहते हैं, कैंप वगैरह, तो वो नगर विकसित हुए हैं, जैसे आपका जीटीबी नगर हो गया। इसके अलावा विश्राम स्थल कुछ ऐसे जैसे अंग्रेज जो थे वो ठंडी जलवायु में रहते थे, तो अंग्रेज ठंडी जलवायु में रहते थे, तो जो भी सैनिक उनके अधिकारी विश्राम पे जाना चाहते थे तो उन्होंने क्या किए, माउंट आबू, माउंट माउंट आबू हो गया, इसके बाद में शिमला हो गया। तो ऐसे जो हिल स्टेशन थे उन हिल स्टेशन का इन्होंने निर्माण किया, पर्वतीय नगरों का विकास किया। इसके अलावा मुंबई, चेन्नई, कोलकाता जैसे प्रमुख नोड, नोड मतलब समुद्र के किनारे जो अंग्रेजों ने अपनी प्रमुख पकड़ मजबूत बनानी शुरू कर दी, जो कि अलग-अलग चार दिशाओं में आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसलों के लिए आर्द्रता के प्रमुख स्रोत के आधार पर भारत में कृषि को कितने समूह में विभाजित किया गया है? तो आर्द्रता के आधार पर जब आपके बेसिकली पेपर में पूछे आर्द्रता के आधार पर, तो ध्यान रखना दो प्रकार से, एक सिंचित कृषि और दूसरा वर्षा के निर्भर कृषि। सिंचित कृषि वो होती है जहाँ पर वर्षा के अतिरिक्त जल की कमी सिंचाई से पूरी कर दी जाती है। इसमें इसका जो उद्देश्य अधिकतम क्षेत्रों पर आर्द्रता जो है उपलब्ध कराना होता है, नहीं जहाँ पर वर्षा नहीं हो रही या वर्षा के साथ साथ जो है सिंचाई भी हमारी कृषि की सिंचाई का मुख्य स्रोत रहता है, जिसमें जो है जल की उपलब्धता अलग-अलग तरीके से, जैसे नहरों के माध्यम से या फिर तालाबों के माध्यम से, तलैयों के माध्यम से, समरसीबल के माध्यम से प्राप्त किया जाता है। इसका मेन उद्देश्य क्या होता है कि ये कृषि का जो क्षेत्र है उसको बढ़ाना और साथ ही के साथ इसके साथ उत्पादन में भी वृद्धि करना, उत्पादन में क्या करना, वृद्धि करना, इसका मुख्य उद्देश्य ये भी है। वर्षा पर निर्भर कृषि जो है ये पूर्णतः वर्षा पर निर्भर होती है, ध्यान रखना। दूसरा, इसमें आर्द्रता की मात्रा के आधार पर शुष्क भूमि क्षेत्र व आर्द्र भूमि क्षेत्र दो हिसाब से हम बांट देते हैं। जहाँ पर शुष्क भूमि होती है वो थोड़ी सी ऐसी होती है जहाँ पर गर्म इलाके होते हैं, तो ऐसे खेती की जाती है जहाँ पर कम जल की आवश्यकता होती है, कम जल की, और आर्द्र भूमि में वहाँ पर जहाँ पर हम ये कह सकते हैं वर्षा होती है और यहाँ पर ज़्यादा जल वाली कृषि की जाती है, ज़्यादा जल वाली हम क्या करते हैं, कृषि करते हैं। भारत में खनिजों का संरक्षण क्यों आवश्यक है और किस प्रकार कर सकते हैं? तो खनिज एक समय के बाद समाप्त हो जाएंगे अगर हम इसका संरक्षण नहीं करेंगे, और भूगर्भिक दृष्टि से इन्हें बनने में हजारों साल का ये लंबा समय लगता है। आवश्यकता के अनुसार तुरंत इसका हम देखें, अगर आज हमें इसकी ज़रूरत है तो ऐसा नहीं है कि आज हमने इसका यूज़ कर लिया और कल दोबारा बना लें, हज़ारों या लंबा काफ़ी समय लग जाता है इसमें। इस वजह से हम कह सकते हैं कि सतत पोषण विकास को अगर हमें बनाए रखना है तो हमें सतत पोषण विकास का मतलब है हम जिस संसाधन का यूज़ कर रहे हैं हमारी आने वाली पीढ़ी भी उस संसाधन का यूज़ कर सके, इसके लिए सतत पोषण विकास ज़रूरी है। कौन-कौन से तरीके कर सकते हैं संरक्षण के लिए। तो इसके लिए ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत जैसे हम सौर ऊर्जा को यूज़ करें, पवन ऊर्जा को, तरंग ऊर्जा को, भूतापीय ऊर्जा को और आपका ज्वारीय ऊर्जा, इन सभी ऊर्जा को हम यूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात, धात्विक खनिज में छाजन धातु का उपयोग किया जाए, यानी छाजन धातु का मतलब है ऐसे धातु जिन्हें रिसाइकिल किया जा सकता है, उनका अधिक हम यूज़ करना चाहिए ताकि नए संसाधन हमें आवश्यकता ना पड़े। तीसरी बात, अल्प खनिजों के स्थान पर हमें ऐसे खनिजों का संरक्षण करना चाहिए, यानी खनिज जिन जिन स्थानों पर खनिजों का उपयोग ज़रूरी नहीं है उसको हमें नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ में भाई अगर हम देखें, हमें अपने दूसरे देश में जो हम खनिजों को भेजते हैं सामरिक लिहाज से, जैसे हम देखते हैं कि भाई दुबई में आपने सुना होगा, दुबई नाम की जगह पर यहाँ पर आपका बुर्ज खलीफा है। बुर्ज खलीफा नाम की जो बिल्डिंग है, इस पर जो स्टील लगा है, जो स्टील लगा है इसके ऊपर, ये भारत का टाटा स्टील लगा है, भारत का जो है टाटा स्टील लगा है। तो हम जो विदेशों को अपना संसाधन दे रहे हैं वो भी बंद कर देना चाहिए हमको। और सबसे उचित तरीका यह है कि सूझबूझ तरीके से हम इसका क्या करें, उपयोग करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी मिशन क्या है, इसके क्या उद्देश्य है। तो स्मार्ट सिटी मिशन जो है, इसका मूल उद्देश्य है शहरों को बढ़ावा देना और आधारभूत सुविधाएँ जो शहरों में होती है वो प्रदान करना, सतत पर्यावरण की रक्षा करना, नागरिकों को बेहतर जीवन प्रदान करना। आधारभूत सुविधाएँ उपलब्ध कराना जैसे स्मार्ट साधन हो सकते हैं आप लोगों के लिए, बिजली, पानी, इन सब चीज़ों के साथ साथ आप सभी को नेटवर्किंग आदि की भी सुविधा प्रदान करना। कम से कम संसाधनों का उपयोग करके सस्ती सुविधाएँ आपको उपलब्ध कराई जाए। सस्ती सुविधा जो है इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। इससे सतत विकास को बढ़ावा दिया जाए और ये एक ऐसा मॉडल है जिसमें बढ़ते हुए शहरों के साथ लाइट हाउस का भी काम करे। ये शहर किसका काम करे, शहरों में लाइट हाउस। और ये क्या कर सके कि शहरों के साथ साथ ग्रामीण इलाके जो हमारे जो हमारे ग्रामीण इलाके हैं उनको भी वृद्धि की जा सके, उनमें भी विकास किया जा सके। अगला है, भारत में तीन प्रकार के आपकी परिपाटी पाई जाती है। परिपाटी का मतलब है खनिज पाटी। इसमें सबसे पहले आपका उत्तर पश्चिम का इलाका है जो कि गुजरात और राजस्थान का इलाका है, उत्तर पश्चिम का। आप सभी का जो है मध्य या फिर पठारी इलाका है जो आपका पठारी इलाका, और तीसरा है आप सभी का दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व, दक्षिणी पूर्व ये इलाका है। तो इसमें हम बात करने वाले हैं दक्षिण पश्चिम के बारे में। दक्षिण पश्चिम या दक्षिण पूर्व आप कह सकते हो। इसमें आपका आ, क्या नाम है, गोवा, कर्नाटक और तमिलनाडु के क्षेत्र शामिल हैं। इसके बाद में इन क्षेत्रों में लोहा और बॉक्साइट सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तीसरा, उच्च किस्म का जो लोहा अयस्क है वो पाया जाता है, मैग्नीज पाया जाता है, चूना पत्थर भी यहाँ पाया जाता है। नेवली में लिग्नाइट को छोड़कर इसमें कोयला निक्षेपण का अभाव है। कोयला आपको पता है चार तरीके का होता है, लिग्नाइट, एंथ्रासाइट, बिटुमिन्स और पीट। फिर से रिपीट करता हूँ, लिग्नाइट, एंथ्रासाइट, बिटुमिन्स और पीट। इसमें लिग्नाइट को छोड़कर बाकी सभी कोयले का अभाव है, यानी इसके अलावा बाकी सब कम पाया जाता है, लिग्नाइट ही वहाँ पर ज़्यादा पाया जाता है। इसके अलावा भारत के उत्तर पश्चिमी अगर जब हम खनिज प्रदेश की बात करते हैं, यानी राजस्थान के आसपास, तो राजस्थान और गुजरात इसके प्रमुख क्षेत्र हैं। इसमें जिंक और तांबा अधिक पाया जाता है और राजस्थान में भी आपका ध्यान रखना है खनिज शैल पाए जाते हैं। इसमें बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर और भवन निर्माण के पत्थर भी पाए जाते हैं। रासायनिक और भौतिक गुण के आधार पर खनिजों को कितने वर्गों में बांटा जा सकता है? तो दो वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला आपका धात्विक खनिज और दूसरे नंबर पे आपका आ जाता है अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज, धात्विक को भी हम दो दो प्रकार से बांटते हैं। धात्विक खनिज भी हमारा एक लौह खनिज होता है और दूसरा आपका होता है अलौह खनिज। धात्विक को भी दो प्रकार से विभाजित किया जाता है। धात्विक में आप सभी का एक कार्बनिक होगा, एक अकार्बनिक होगा, यानी एक परंपरागत होगा, परंपरागत और एक होता है अपरंपरागत। अपरंपरा, परंपरागत ये भी इंपॉर्टेंट है। इसको दो भागों में बांटा जाता है जैसे कि मैंने बताया। जैसे उदाहरण के लिए निकेल, मैग्नीज, ये सब आपके धात्विक खनिज में आ जाते हैं। और धात्विक खनिज में अगर हम बात करेंगे, जैसे धात्विक खनिज जो है इसमें सोना, चांदी, धात्विक खनिज नहीं नहीं ये धात्विक खनिज यहाँ पर नहीं आएगा, ये गलत है। अलोह खनिज में आपका सोना, चांदी, तांबा, सीसा, ये सब आ सकता है, ध्यान रखना है। इसके अलावा जो अधात्विक खनिज है उसके अंदर अधात्विक खनिज, अधात्विक खनिज इसे दो भागों में बांट देते हैं हम यहाँ पर, एक परंपरागत, परंपरागत। परंपरागत में आपका कोयला, पेट्रोल, कोयला, पेट्रोल और लकड़ी आ जाएगा इसके अंदर। इसमें आपका सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, इसके साथ साथ आप सभी का जैव ऊर्जा, ये सारी की सारी आपके इसमें शामिल हैं। मैंने आपको बता दिया सारी की सारी चीज़ें इसमें। दक्षिण पश्चिम पठारी प्रदेश में कौन कौन से आते हैं? तो दक्षिण पश्चिम में आपका कर्नाटक, गोवा, तमिलनाडु, ये वाला क्वेश्चन बता दिया मैंने वैसे भी आपको। में ऊर्जा परंपरागत स्रोत के रूप में कोयला का एक्सप्लेन करना है आपको। कोयला क्यों इंपॉर्टेंट है? तो अगर देखिए कोयला का उपयोग बेसिकली हम विद्युत उत्पादन के लिए करते हैं, यानी कोयले को जलाकर ऊर्जा के रूप में हम विद्युत को स्टोर करते हैं। दूसरा, कोयला का उपयोग जो है लोहे को पिघलाने के लिए भी हम करते हैं। और भारत में कोयला निक्षेपण का 80 परसेंट भाग जो है वो बिटुमिन प्रकार का, मैंने अभी बताया था कोयला के लिग्नाइट, एंथ्रासाइट, बिटुमिन और पीट। बिटुमिन जो है आप सभी का ये थर्ड क्वालिटी का होता है और सबसे ज़्यादा भारत में ये पाया जाता है। इसका यूज़ किया जाता है।
बिजली के उत्पादन के लिए अधिकतर। भारत में खनिज खनिज जो है उसका असमान वर्गीकरण है। जैसे आप देखोगे, जैसे झारखंड हो गया आपका, झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, इन राज्यों में बहुत ज़्यादा आपका खनिज पाया जाता है। तो देखो भारत में अधिकांश धात्विक खनिज प्रायद्वीप पठार में पाया जाता है। दूसरी बात, लगभग ninety ninety seven point ten percent जो है दामोदर, सोन और महानदी महानदी आएगा यहाँ पर, महानदी, गोदावरी, इनके तटवर्ती इलाकों में पाया जाता है। पेट्रोलियम के ज़्यादातर भंडार आपके गुजरात, असम, बिहार बिहार का बरौनी है, मुंबई हाई, इन जगह पर पाया जाता है। तो इसके अलावा मथुरा जो आपका मथुरा यहाँ पर भी पाया जाता है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है आप सभी के लिए। और बेसिकली खनिजों की तीन पार्टी है आपका, उत्तर पूर्वी पार्टी है, दक्षिण पश्चिम है और उत्तर पश्चिम है, तो ये तीन प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नगरों का विकास उनके गुणों के आधार पर रखा गया है। भारत में नगरों का विकास जो है उनके इतिहास के गुणों के आधार पर रखा जाता है। ऐसे कुछ प्राचीन नगर है, प्राचीन काल में जिन नगरों का विकास हो गया है, यानी संस्कृति के कारण जो नगर फेमस हुए हैं, जैसे इलाहाबाद, पाटलिपुत्र, पटना, मदुरई, ये वो जगह है जो कि प्राचीन काल में ही अपनी संस्कृति और साथ ही साथ अपने प्राचीनतम के कारण विकसित हुए हैं। मध्यकालीन नगर वो नगर है जो कि मुस्लिम शासन के आने के बाद में या फिर जो भारत की देसी रियासतें रजवाड़े थे उनके द्वारा इसे विकसित किया गया है, जैसे हैदराबाद, जयपुर, लखनऊ, आगरा, ये सारे। आधुनिक नगर जो है अंग्रेजों के द्वारा यूरोपियन के आने के बाद में प्रत्यक्ष रूप से भारत में विकसित हुए हैं। जैसे ग्रीष्मकालीन स्थलों के अंदर पत्तनों की बात करेंगे, जैसे ग्रीष्मकालीन में विश्राम के लिए हम कहाँ पहाड़ों पे जाते हैं, यहाँ इसके इलाके। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी कुछ प्रशासनिक केंद्र हुए, जैसे चंडीगढ़, भुवनेश्वर। और औद्योगिक नगर में अगर हम बात करें दुगला, दुर्गापुर है, भिलाई है, बोकारो है, बरौनी है, ये ऐसे इलाके हैं जो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद विकसित हुए हैं। ये आपको बता ही दिया है। अगला है प्रकारणीय के आधार पर, प्रकार के आधार पर भारत में छह जो है नगर कौन कौन से हैं। प्रशासनिक नगर, ये वो इलाके होते हैं जहाँ पर उच्च स्तर प्रशासनिक मुख्यालय होते हैं, जैसे दिल्ली, चंडीगढ़, और यहाँ से उस राज्य का, उस राज्य का प्रशासन संभाला जाता है। तो प्रशासनिक नगर वो होते हैं। औद्योगिक नगर वो होंगे जिन पे उद्योगों की प्रधानता होती है, जैसे मुंबई हो गया, सेलम हो गया, जमशेदपुर हो गया, बरौनी हो गई, वो जगह। परिवहन नगर जहाँ पर परिवहन का बहुत ज़्यादा विकास हो गया हो, जैसे कांडला पतन, कोच्चि पटन, विशाखापट्टनम। खनन नगर जहाँ पर खनन करके जो है खनिजों को निकाला जाता है, जैसे रानीगंज हो गया, जरिया हो गया, डिगबोई हो गई, बोकारो हो गया। गैरसैंण नगर मतलब छावनी जहाँ पर सेना अपने परिवार के साथ में रहती है। अम्बाला कैंट, दिल्ली कैंट, मेरठ, ये सारे याद रखना है। धार्मिक एवं सांस्कृतिक नगर, ये वो नगर है जहाँ पर धर्म और संस्कृति के कारण नगर विकसित हुए, जैसे मथुरा, वृंदावन, आपका अजमेर, ये वो इलाके हैं। परिवहन नगर, ये तो मैंने आपको बता ही दिया।
अगला, जल संभर प्रबंधन, वर्षा जल संग्रहण क्यों ज़रूरी है, ये क्वेश्चन बता दिया है। जल संभर प्रबंधन का मतलब है जलों का क्या करना, सुरक्षा करना, जल की व्यवस्था जो है उसका सुरक्षा करना, ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये आपको वैसे बता दिया है। भारत में सिंचाई की बढ़ती हुई मांग के लिए उत्तरदायी कारण बताइए। भारत में सिंचाई की मांग कई कारणों से बढ़ रही है। सबसे पहली बात तो भारत एक उष्णकटिबंधीय प्रदेश है, यानी यहाँ पर थोड़ी सी गर्मी ज़्यादा पड़ती है, जिसकी वजह से सिंचाई की मांग ज़्यादा है। सिंचाई की बढ़ती मांग के कई सारे कारण हैं। पहली बात तो वर्षा का असमान वितरण, कई स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर वर्षा अधिक मात्रा में होती है और कई स्टेट में नहीं होती, जिसकी वजह से वर्ष अगर हम देखें कई बार वर्ष वर्ष भर क्या होता है, वर्षा हो ही नहीं पाती और जो ऐसे किसान वर्षा पर निर्भर होकर खेती करते हैं वो खेती कर ही नहीं पाते। इसीलिए ऐसे किसान खेती बाड़ी ना छोड़ दें, उनके लिए हमें जो है सिंचाई की व्यवस्था करनी पड़ती है। इसीलिए वर्षा का असमान वितरण है, इसीलिए सिंचाई की मांग बढ़ रही है। दूसरा, परिवर्तनशीलता, वर्षा में भिन्नता के कारण बहुत ज़्यादा परिवर्तन आ गया है और परिवर्तनशीलता के बाद ही हम देखते हैं सिंचाई भारतीय कृषि यानी मानसून को जुआ कह रहे हैं। हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि मानसून बहुत ज़्यादा कहीं पर बिगड़ भी जाता है, जिसकी वजह से बरसात नहीं होती है। मानसूनी जलवायु ही है भारत के अंदर। एक ये भी है कि जब कृषि तो हमारे यहाँ पर बारह महीने की जाती है और अलग अलग चीज़ों की की जाती है, लेकिन मानसून जो है वो बारह महीने नहीं रहता, वो अपने समय के हिसाब से आता है। तो बाकी समय में जल आपूर्ति करना संभव नहीं होता शुष्क इलाकों में, इसीलिए जो है सिंचाई की व्यवस्था की मांग बढ़ रही है। खाद्यान्न के उत्पादन की मांग जनसंख्या बढ़ती के कारण में बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और इसकी वजह से ज़्यादा क्षेत्रों पर हमें कृषि करने की ज़रूरत है और ज़्यादा क्षेत्रों में कृषि हम कब कर पाएंगे, जब सिंचाई के भी साधन ज़्यादा होंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, मैंगनीज के दो लाभ बताने और चार उत्पादक राज्य। तो पहली बात तो लोहे के पिघलाने के लिए मैग्नीशियम को कच्चे धातु के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा, इसका उपयोग लोहा और मिश्र धातु के निर्माण में किया जाता है। किस राज्यों में ज़्यादा होता है? उड़ीसा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, झारखंड। इसमें आप झारखंड याद कर सकते हो, उड़ीसा, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, ये वो राज्य है जहाँ पर ज़्यादातर संसाधन पाए जाते हैं। भारत में जल प्रदूषण को रोकने के लिए कोई दो उपाय बताई। पहली बात तो अत्यधिक उपयोग जो हो रहा है भारत में जल संसाधन का, बढ़ती जनसंख्या के कारण जो है लगातार डिमांड बढ़ रही है और घरेलू नहीं मतलब औद्योगिक भी डिमांड बढ़ रही है। इस वजह से भारत में जल प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए हम कानून बनाना चाहिए हमको। दूसरा, नगरीय क्षेत्रों में जो है कंक्रीट युक्त होता गया है, यानी जो सड़क है वो पक्की होती जा रही है, जिसकी वजह से वर्षा जल जो है वो जमीन सोख नहीं पा रही है। तो इस वजह से भी हमें क्या करना पड़ रहा है, हमें प्रदूषण को कम करने की आवश्यकता है। वर्षा जल संग्रहण की जागरूकता बढ़ानी चाहिए, इससे भी हमने इसको डिस्कस कर लिया है।
क्वेश्चन डिस्कस हो चुका है, ये भी क्वेश्चन डिस्कस हो चुका है। तांबे के आपको दो लाभ बताने, तांबे का सबसे पहले लाभ बताएँ तो जो विद्युत आपके जितने भी विद्युत के संयंत्र होते हैं उनमें जो मोटर होती है, मोटर की जो वाइंडिंग होती है, मोटरों की जो वाइंडिंग होती है मोटरों की, उसको जैसे मोटरों में ट्रांसफार्मर, जनरेटर, इसमें तांबे का उपयोग किया जाता है। तांबा एक आघातवर्धनीयता है, तन्यता भी कभी धातु है। आभूषणों की मजबूती प्रदान करने के लिए सोना के साथ इसको मिलाया जाता है। खनन क्षेत्र कौन से? झारखंड में सिंहभूमि जिला, मध्य प्रदेश में बालाकोट, राजस्थान में आपका झुंझुनू और अलवर और खेतड़ी नाम की जो जगह है यहाँ पर भी होता है। ये क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट सारे के सारे थे। आई होप आपको ये video पसंद आएगी। अगर आपने video को पसंद किया तो इस video को लाइक करें और हमारे चैनल को शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी करें, ताकि आपको जो लेटेस्ट video की नोटिफिकेशन है वो आप बाकी मिलते हैं हम आप सभी से, आपसे मिलते हैं बाकी हम अपनी नई video में। जय हिंद, जय।